Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 1st of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 1 नवंबर 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, Daily Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है ब्यूफोर्ट सी को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसके आसपास कोई कंट्री है या फिर कोई आइलैंड है या फिर कोई सी है, तो अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2007 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व कर रहे हैं। इस क्वेश्चन में बात की गई है कोरल रीफ के बारे में, तो यहाँ पर कोरल रीफ के बारे में ऑलरेडी हमने काफ़ी बार पढ़ा है, चाहो तो आप लोग टेलीग्राम पर सर्च करना इस टॉपिक को, आपको उसके रिगार्डिंग नोट्स भी मिल जाएंगे। यहाँ पर क्वेश्चन क्या था, largest coral reef in the world. यहाँ पे सबसे बड़ा जो कोरल रीफ है पूरे दुनिया में वो कौन से कंट्री के कोस्ट के पास में पाया जाता है। अब आप लोग आराम से बता पाओगे, I am sure यहाँ पर इसका आंसर आप लोग बिना सर्च करे दे पाओगे कि हाँ सबसे लार्जेस्ट कोरल रीफ दुनिया भर में कौन से कंट्री के कोस्ट में पाया जाता है। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए A Australia, B Cuba, C Ghana या फिर डी फिलीपींस। तो इसके बारे में नीचे कमेंट सेक्शन में आपको सही आंसर देना है। नहीं पता है तो एक बार सर्च करना, सर्च करने पे और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। मैं ज़बरदस्ती कहता हूँ कि आप लोग सर्च करना, सर्च करने पे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को नई नई जानने को मिलती हैं, जैसा मेरे साथ भी होता रहता है। ओके, नाउ उसके बाद यहाँ पर अगर आपको तब भी आंसर नहीं मिलता है तो उसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, साथ ही साथ टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से आप लोग इसको चेक कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, देखो इस चैनल के ऊपर जितने भी वीडियोस अपलोड होते हैं, चाहे वो द हिंदू का वीडियो हो चाहे वो Daily Current Affairs का वीडियो हो, सभी वीडियोस के पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलते हैं। लेकिन मेक श्योर ये करना है आपको ओरिजिनल चैनल्स को ज्वाइन करना है, बिल्कुल वहाँ पे फेक चैनल्स भी हैं तो उन चैनल्स को बिल्कुल भी ज्वाइन नहीं करना है। अब मैं आपको बताता हूँ कौन-कौन से चैनल को ज्वाइन करना है। Deepak Yadav Education एक टेलीग्राम चैनल है जहाँ पर 70,000 प्लस सब्सक्राइबर्स हैं। दूसरा भी Deepak Yadav Education के नाम से ही है, ब्रैकेट में नोट्स लिखा हुआ है, वहाँ पर भी 20,000 प्लस सब्सक्राइबर्स हैं। तो उन्हीं चैनल्स को ज्वाइन करना है, ये मेक श्योर करना।
और सबसे आसान तरीका तो यह है कि इन दोनों चैनल्स के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दे ही दिया है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो अपने आप ही यही चैनल्स ओपन होंगे, इनको आप लोग जाकर ज्वाइन कर सकते हो। क्योंकि जो दूसरे चैनल चल रहे हैं, जो फेक चैनल्स हैं, वहाँ पर मुझे नहीं पता क्या क्या अपलोड किया जा रहा है, तो आप लोग मेक श्योर करना इन्हीं चैनल्स को ज्वाइन क्यों, ठीक है। उसके बाद आज जैसे कि एक नवंबर हो गया, महीने की शुरुआत हो गई, तो आज क्या क्या आपकी बार प्लान करने वाले हो, इस मंथ में क्या क्या पढ़ने वाले हो, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है टारगेट, और आज का टारगेट भी लिखना है, और उसको रात से सोने से पहले पहले उसको अचीव करने की पूरी पूरी कोशिश करनी है। ओके, तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देखो, बात की गई है जी ट्वेंटी समिट के बारे में। अभी हमने देखा जी ट्वेंटी समिट हुआ है कहाँ पर, इटली के कैपिटल रोम में। अब वहाँ पर काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ है। ऑब्वियसली यहाँ पर 20 कंट्रीज़ बैठी हैं तो उनके बीच में काफ़ी कुछ डिस्कशन हुआ होगा, लेकिन सबसे पहले हम लोग को एक छोटा सा बेसिक क्लियर करना होगा। आखिरकार ये जो जी ट्वेंटी है ये है क्या, इसके अंदर ये जो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी इसको हम क्यों बोलते हैं, ये हमें समझना होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं जी ट्वेंटी के साथ साथ G eight plus G seven तीनों के बीच में डिफरेंस बताता हूँ क्या है। ये है ग्रुप ऑफ कंट्रीज़, तो ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज़ क्या कहलाता है G seven, group of eight countries कहलाता है जी एट, जो कि आज के टाइम पर इनऑपरेट है। जी ट्वेंटी कहलाता है जहाँ पर बीस कंट्रीज़ हैं। अब आपको यहाँ पर डिफरेंस ये देखना है, सात कंट्रीज़ के अंदर Germany, UK, France, Canada, US, Italy और जापान है। अब यहाँ पर ये सात क्यों बोला जाता है, क्योंकि देखो ये वाला जो ग्रुप है ना, ये पहले आठ कंट्री का हुआ करता था, इसको पहले जी एट बोला जाता था, लेकिन रशिया को इस ग्रुप से बाहर निकाल दिया गया। रीज़न रीज़न तो यहाँ पर दो रीज़न है, जैसे कि एक रीज़न यहाँ पर ये भी है, मतलब मेन रीज़न तो वही है कि रशिया ने क्या करा ना, यूक्रेन का एक रीजन था क्रीमिया का रीजन, ठीक है, उसको हथिया लिया है, तो उसकी वजह से रशिया को 2014 में जी एट से निकाल दिया गया था। उसके बाद ये जी सेवन कंट्रीज़ कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो जी ट्वेंटी है उसके अंदर जी सेवन की सारी कंट्रीज़ आती हैं, सातों कंट्रीज़ आती हैं, प्लस रशिया भी आता है, प्लस उसके अलावा ये सारी कंट्रीज़ भी आपको दिख रही होंगी, ये सब कंट्रीज़ आती हैं जी ट्वेंटी के अंदर। भारत भी यहाँ पर जी ट्वेंटी का पार्ट है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। पहले एक ये छोटा सा बेसिक्स था, नाउ इस बेसिक के बाद हम लोग अब यहाँ पर क्लियर करते हैं। अब यहाँ पर इन्हीं कंट्रीज़ का ये समिट हुआ है, इनके जो लीडर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर्स हो गए, प्रेसिडेंट्स हो गए, ये सब गए थे यहाँ पर रोम में, आपस में बातचीत करी है। अब बातचीत करने पर क्या क्या डिस्कशन किया गया उसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी जी, इन्होंने जी ट्वेंटी को समिट किया है, कौन से सेशन को, क्लाइमेट चेंज वाले सेशन को इन्होंने यहाँ पर एड्रेस किया, ठीक है। अब यहाँ पर इसको एड्रेस करते हुए इन्होंने बोला कि देखो आज के टाइम पर बहुत सारे कंट्रीज़ फोकस कर रही हैं किस चीज़ के ऊपर, क्लाइमेट चेंज के ऊपर, कि हम लोग क्लाइमेट चेंज से कैसे लड़ सकते हैं। क्लाइमेट चेंज अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुका है आज के टाइम पर। लगातार ग्लोबल वार्मिंग देखने को मिल रही है, हमारे एनवायरनमेंट में लगातार गर्मी बढ़ रही है और गर्मी बढ़ने से बहुत सारे इशूज़ देखने को मिल रहे हैं। सबसे बड़ा इशूज़ ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, ग्लेशियर्स पिघलेंगे तो जो सी लेवल है हमारा, समुद्र का लेवल है, वो भी इंक्रीज़ होगा। अब समुद्र का लेवल इंक्रीज़ होगा तो उससे भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। वो क्या है, जैसे कि यहाँ पर जो कोस्टल रीजन्स होते हैं, आइलैंड्स होते हैं, वो डूब जाएंगे, तो कहीं ना कहीं सारी जो प्रॉब्लम्स है वो इंटरलिंकिंग आपको देखने को मिलेगी। तो ये सब क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है। तो क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर फोकस रखा जाए। जैसे सबसे पहली बात यहाँ पर बोला कि ये लोग लगभग हंड्रेड बिलियन डॉलर तक यहाँ पर प्रोवाइड करवाने वाले हैं साल के अंदर, ताकि क्लाइमेट चेंज को टैकल किया जा सके। अब क्लाइमेट चेंज के अलावा यहाँ पर ये जो पैसा है वो वैक्सीन के ऊपर भी खर्चा जाएगा ताकि हम कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से भी लड़ सके। तो इन दो टॉपिक्स के ऊपर ये पैसा लगाया जाएगा, ये बात की गई। देन उसके बाद यहाँ पर आपको देखना होगा, इन्होंने यहाँ पर ज़्यादा बात कोल पावर जनरेशन को लेकर नहीं करी। वो क्यों नहीं करी ये भी आप लोग देख पाओगे। जो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ है ना, इन्होंने क्या क्या डिस्कशन किया, क्या पैसा लगाने वाले हैं, ये आप लोग को पता चल गया। दूसरी चीज़ यहाँ पर इन्होंने रोक लगा दी है एक तरीके से, जो नए नए कोल प्लांट्स हैं उनको नहीं बनाया जाएगा, जो नए कोल प्लांट्स हैं ठीक है उनको फाइनेंसिंग नहीं दी जाएगी, क्योंकि नए जब कोल प्लांट्स बनेंगे तो उससे पोल्यूशन और ज़्यादा बढ़ेगा, कार्बन इंक्रीज होगा, तो उनको क्या करा जाएगा, अभी के लिए फाइनेंसिंग नहीं दी जाने वाली है। उसके बाद लेकिन यहाँ पर किसी भी कंट्री ने कोई भी यहाँ पर मेंशन नहीं किया है, कोई भी बातचीत नहीं करी है जो कि आज के टाइम पर कोल पावर जनरेशन हो रहा है उसको लेकर, ठीक है। यहाँ पर आप देख पाओगे इसको लेकर हेडिंग भी दी गई है। कोई भी कमिटमेंट नहीं किया है कि आज के टाइम पर जो हम लोग कोल कंजम्पशन कर रहे हैं कि उसको हम लोग कैसे ख़त्म कर सकते हैं, इसको लेकर कोई बातचीत नहीं हुई है। हालांकि जो नए कोल प्लांट्स हैं उनको फाइनेंसिंग नहीं दी जाएगी ताकि पोल्यूशन को आगे फर्दर बढ़ने से रोका जा सके। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये यहाँ पर डिस्कशन किया गया। देन उसके बाद वही क्लाइमेट चेंज को लेकर कि हाँ जीरो कार्बन एमिशन की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे। देन उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो यूनिक पॉइंट है वो ये है कि यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को भी लेकर आया गया है कि बहुत सारी जो वैक्सीन्स है वो रिकग्नाइज करी जाएंगी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, उनको रिकग्निशन प्राप्त होगा। अब वो रिकग्नाइज की जाएंगी तो उसको हम लोग आगे फर्दर पब्लिक यूज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी वैक्सीन को, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया कि जो बहुत सारी वैक्सीन्स है उनको और ज़्यादा रिकग्नाइज किया जाएगा ताकि हम लोग जो वन हेल्थ वाला अप्रोच है उसको लेकर चल सकें, ठीक है। दुनिया भर में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन्स को प्रोवाइड करवा सकें। उसके बाद यहाँ पर बोला गया हम लोग कुछ फाइनेंसेस, कुछ पैसा प्रोवाइड करवाने वाले हैं, टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करवाने वाले हैं ताकि जो वैक्सीन प्रोडक्शन है वो बढ़ाई जा सके। कहाँ पर? साउथ अफ्रीका में, ब्राज़ील में, अर्जेंटीना में, कुछ ऐसे एरियाज है जहाँ पर हम लोग ज़्यादा फोकस रख सकें, इन वैक्सीन का हब बना सकें, ये फोकस यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। और एट द लास्ट हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला यही है कि जो समिट है वो काफ़ी फ्रूटफुल रहा है, यहाँ पे फ़ायदेमंद रहा है, ऐसी बातें बोली हैं, ठीक है। उसके बाद इसी में एक छोटा सा आर्टिकल और ऐड किया गया है। इस आर्टिकल को पेज नंबर एट पर डिटेल में कवर किया गया है ना, तो वहाँ पर हम लोग डिटेल में देखेंगे। यहाँ पर छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर आपको कुछ क्लियर नहीं हो पाएगा, तो ए पेज नंबर एट पर बहुत ज़्यादा डिटेल में दिया गया है, वहाँ पर हम लोग एक एक चीज़ क्लियर करने वाले हैं। आई होप आपको ये आर्टिकल क्लियर हो चुका है। उसके बाद आते हैं दूसरे आर्टिकल पर, लेकिन एक मिनट उससे पहले इस पिक्चर को तो देख लेते हैं। ये जो पिक्चर है यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे सब लोग अभी इटली के रोम में हैं। अब यहाँ पर क्या है, ये जो बहुत सारे लीडर्स पहुँचे हैं, बहुत सारे लीडर्स सभी कंट्रीज़ के नहीं पहुंचे, लेकिन यहाँ पे आप देख पाओगे जो बहुत सारे लीडर्स हैं इन्होंने यहाँ पर सिक्का फेंका है एक फाउंटेन में। रोम के अंदर एक फाउंटेन है जिसको हम लोग बोलते हैं त्रेवी फाउंटेन, ठीक है, वहाँ पर सबने एक एक सिक्का फेंका है। अब यहाँ पर बोला यह जाता है, लेजेंड्स का कहना यह है कि यहाँ पर कोई अगर एक सिक्का फेंकता है तो इसका मतलब वो रिटर्न वापस से होगा रोम के अंदर, मतलब वापस से इटली में वो ज़रूर आएगा। उसके बाद दो सिक्के फेंकने की अलग है कि यहाँ पर उनको लव मिल जाएगा उनका, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है लीडर्स का, जो लेजेंड्स हैं उनका यहाँ पर कहना होता है, ठीक है। तो इसी वजह से आप देख पाओगे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने साथ ही साथ और भी बहुत सारे जी ट्वेंटी लीडर्स ने यहाँ पर जो ये कॉइन है इसको फाउंटेन में फेंका है। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट आर्टिकल आपको ये छोटा सा देखने को मिलेगा। ये आर्टिकल आपका GS paper two government policies and interventions के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि जो गवर्नमेंट स्कीम्स है वो भी हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है सिलेबस का। उसके बाद जो अभी हमने ये वाला आर्टिकल डिस्कस किया था, ये वाला article GS paper two international relations के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसके बारे में ध्यान रखना है। देखो यहाँ पर हमने अभी दो दिन पहले एक आर्टिकल डिस्कस किया था, कल भी डिस्कस किया था, जो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act है, एम जी नरेगा जिसको हम लोग बोलते हैं। इसके अंदर अभी हमने देखा जो फंड है उसकी कमी पड़ गई, उसका अकाल पड़ गया। फंड की कमी होने के बाद जो सरकार है, सरकार ने कल बोला कि हम लोग तैयार हैं, जो सरकार है वो एडिशनल फंड देगी इस स्कीम के अंडर में, ठीक है, इस स्कीम को बेकार नहीं जाने दिया जाएगा, इसमें एडिशनल फंड सरकार देने वाली है। ऐसा यहाँ पर हुआ, दो दिन तक लगातार ये आर्टिकल को कवर किया जा रहा है। अब उसके बाद फिर से आर्टिकल चर्चा में आ चुका है। यहाँ पर बोला गया कि जो एमजी नरेगा के अंदर जो मजदूरी दी जाती है, ठीक है, होता क्या है यहाँ पर एमजी नरेगा स्कीम के अंदर जो अनस्किल्ड वर्कर्स हैं उनको हायर किया जाता है, उनको जॉब दी जाती है, लगभग मिनिमम हंड्रेड डेज़ का जो है उनको मजदूरी दी जाती है। अब जो ये मजदूरी दी जाती है वो लगभग आप कह सकते हो कास्ट वाइज स्प्लिट कर दी जाती है, मतलब जाति के आधार पर वो स्प्लिट कर दी गई है। जैसे कि यहाँ पे बोला गया शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स को पेमेंट्स पहले मिल जाती है। बहुत सारी अलग अलग कैटेगरीज रहती हैं जहाँ पर दो दो महीने लग जाते हैं उनको पेमेंट मिलने में। तो यहाँ पर बोला एक गैप बहुत ज़्यादा है। इस आर्टिकल को आगे एडिटोरियल पर कवर किया गया है, एडिटोरियल पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। पिछले दो दिन से ये आर्टिकल क्यों है चर्चा में, एमजी नरेगा क्या होता है, क्या इसका इंपैक्ट है, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, प्लस यहाँ पर ये क्यों है चर्चा में पिछले दो दिन से, ये क्यों है चर्चा में आज, ये सब कुछ एडिटोरियल पर कवर किया गया है। उस एडिटोरियल को हम लोग कवर करेंगे, आपको सारी चीज़ें आगे पीछे की सब कवर हो जाएंगी। नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आपको एक नेक्स्ट पेज पर एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया है एक माओइस्ट केस को लेकर, ठीक है, माओइस्ट कह लो या नक्सल को कह लो, तो देखो इसको लेकर एक वर्डिक्ट आया है सुप्रीम कोर्ट का और बोला गया कि ये जो वर्डिक्ट है ये कहीं ना कहीं जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसके, उसका जो ट्रायल है उसको इम्पैक्ट करता है। अब इसका मतलब क्या है, मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक केस देखा है और वो कौन सा केस है, वो है पंथीरानकावु माओइस्ट केस है। यहाँ पर दो यूथ लोगों को बेल प्राप्त करवा दी है, बेल दे दी गई है, ठीक है। और यहाँ पर जो एनआईए है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उसने यहाँ पर इनको चार्ज किया था, इनको ट्रायल पर लिया था, इनको कस्टडी में लिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको बेल दे दी है, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ को देखा गया है। लेकिन अभी इस आर्टिकल में दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैंने इस आर्टिकल को ज़्यादा डिटेल में पढ़ने के लिए हाईलाइट नहीं किया है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो कि हमारे काम की है नहीं, लेकिन यहाँ पर दो चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने काफ़ी समय हो चुका है पढ़े हुए, हमने माओइस्ट के बारे में काफ़ी लंबा समय हो गया है, बहुत पहले पढ़ा था, तो आज हम लोग इसके बारे में वापस से देखने वाले हैं आखिरकार माओइस्ट कौन होते हैं, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की क्या सिचुएशन है भारत के अंदर, ये सारी चीज़ें आप लोग को जानने को मिलने वाली है, ठीक है।
अब यहाँ पर देखो ये जो मॉइस्ट है इसको हम लोग लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिस्ट भी बोलते हैं, मॉइस्ट भी बोलते हैं, लेकिन भारत के अंदर नक्सल्स के नाम से या नक्सलवादी के नाम से सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं, आप लोगों को मालूम होगा। नाउ ये जो टर्म है नक्सलिज्म, ये निकल के कहाँ से आया? तो वेस्ट बंगाल के अंदर एक गाँव है नक्सलबारी, वहीं से निकल कर आया है। वहीं पर एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था, ठीक है, तो उसके बेसिस पर ये नक्सलिज्म निकल कर आया था। तो कौन से गांव से निकल कर आया है? नक्सलबारी से, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसके बाद ये जो नक्सलिज्म है ये लगातार बढ़ता हुआ चला गया भारत के अंदर। आपको मालूम होगा कि अभी पिछले महीने लगभग एक रिपोर्ट और आई थी, जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उनका कहना था कि भारत के अंदर लगभग अगर आप कंपेयर करोगे बहुत लगभग साल 2012 से लेकर 2014 से लेकर आज के टाइम पर कंपैरिजन करोगे तो ये जो मॉइस्ट के केसेस हैं या नक्सलवाद है ये कम हुआ है। हालांकि बहुत सारे एरियाज़ में देखने को मिलते हैं लेकिन फिर भी कम हुआ है, ऐसी एक रिपोर्ट आई थी पिछले टाइम पर, आपको मालूम होगा अभी कुछ दिन हुए हैं हमने उसको भी डिस्कस किया था। लेकिन अभी यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, जो ये मूवमेंट है मतलब जो नक्सलिज्म है ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ चुका है, स्प्रेड हो चुका है पूरे भारत में, खासकर जो लेस डेवलप्ड एरियाज़ हैं, जो ज़्यादा विकसित एरियाज़ नहीं है, वहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको नक्सलिज्म नक्सलिज्म देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, यहाँ पर बहुत सारे एरियाज़ है जहाँ पर नक्सलिज्म काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद ये जो नक्सलिज्म है या माओइज्म है, ये माओइज्म एक कम्युनिज्म का फॉर्म है। इसको किसने बनाया था, इसको डेवलप किया गया था माओ से तुंग के थ्रू इसको डेवलप किया गया था। अब यहाँ पर क्या है, देखो ये जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है इसके बढ़ने के पीछे के कारण क्या क्या है। सबसे पहला कारण है ट्राइबल डिस्कॉन्टेंट। अब आपको एक एक चीज़ करके लिंक करके समझना पड़ेगा, अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखो होता क्या है, मान लो जैसे सरकार ने एक फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980 को यूज़ में लेकर आया और यहाँ पर क्या बोला, जंगल में से जो भी ट्राइबल पीपल हैं, जो कि आदिवासी लोग हैं, उनको फटाफट निकाल दिया जाए बाहर से, और इनको जंगल से बाहर निकालने के बाद जो फॉरेस्ट है उसको एक प्रोटेक्शन दी जाए, ऐसा यहाँ पर मान लो सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया या फिर ऐसा हमारी सरकार ने कर दिया। अब जो ये लोग हैं ये लोग बाहर निकल गए, अब इनको ज़बरदस्ती बाहर निकाला गया। अब ये लोग क्या है, काफ़ी परेशान है क्योंकि ये अपनी पूरी लाइवलीहुड कैसे व्यतीत कर रहे थे, सब कुछ यहाँ पर फॉरेस्ट प्रोड्यूस से यहाँ पर आगे बढ़ रहे थे। मतलब ये जो फॉरेस्ट प्रोडक्शन हो रहा था इसी के ऊपर डिपेंडेंट थे, इसी से कुछ ना कुछ कमा रहे थे और यहीं से खा रहे थे। लेकिन अब क्या करा गया, फॉरेस्ट को प्रोटेक्शन देने के लिए इनको निकाल दिया गया यहाँ से बाहर। अब जब इनको बाहर निकाल दिया गया तो दो चार लोग होते हैं जो कि मॉइस्ट वाली सोच के होते हैं, ठीक है, उनकी जो सोच होती है वो यहाँ पर मॉइज्म वाली होती है। उनकी सोच क्या होती है कि यहाँ पे सरकार वगैरह कुछ होती नहीं है, सरकार कुछ यहाँ पर हमारे डेवलपमेंट के लिए काम कर नहीं रही है, सरकार के अगेंस्ट में यहाँ पर हेट फैलाना। तो वो जो लोग हैं वो लोग यहाँ पर इनको रीच करते हैं, इनको रीच करने के बाद अपना जो भी आइडियोलॉजी है वो इनको भी पढ़ा देते हैं और कहीं ना कहीं इन लोगों को थोड़ा बहुत सपोर्ट देके, थोड़ा बहुत मना बना कर इनको भी यहाँ पर अपने ही अंदर कन्वर्ट कर लेते हैं और इसी प्रकार से जो ये मॉइज्म है ये लगातार बढ़ता हुआ चला जाता है। जैसे मैंने बताया कि जो ट्राइबल पीपल है उनको यहाँ पे आइडियोलॉजी सिखा दी जाती है मॉइस्ट की, तो जो छोटे थोड़े बड़े मॉइस्ट होते हैं उनका एक ईजी टारगेट बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ लोग होते हैं पहले से यहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं होते हैं इस मॉइज़म के अंदर, तो उनका एक अच्छा सा टारगेट बन जाता है। तो इन लोगों के पास जाते हैं, इन लोगों को यहाँ पर इस चीज़ के बारे में सब कुछ सिखा विखा कर और चीज़ें बढ़ा दी जाती हैं, और इसी प्रकार से जो ये नक्सलिज्म है और ज़्यादा बढ़ रहा है भारत के अंदर, ये आप लोग देख पाओगे। रेगुलरली यहाँ पर जो बढ़ता हुआ आया था ना, वो यही एक मेन कारण था जिसकी वजह से नक्सलिज्म काफ़ी इंक्रीज़ हुआ है। तो क्या होता है फिर इन लोगों की क्या सोच होती है, इन लोगों की भी ये सोच होती है जो ये सरकार है ये कुछ नहीं होती है, स्टेट की पावर ये लोग अपने हाथ में लेना चाहते हैं, चाहे वो हथियार उठा के लेना चाहें, ठीक है, तो पूरी तरह से पावर अपने हाथ में लेना चाहते हैं, तो इनका ये मकसद रहता है। I hope आपको ये क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। उसके बाद आज के टाइम पर आप लोग देख पाओगे इनका कहना यह है कि सरकार कुछ करती नहीं है हमारे लिए, ठीक है, आ, हमारे लिए डेवलपमेंट वगैरह भी नहीं करती है। इस प्रकार के यहाँ पर इनका कहना होता है कि सरकार कुछ होती ही नहीं है क्योंकि ये लोग डेवलपमेंट वगैरह नहीं करते हैं, हमारे वेलफेयर के लिए कोई काम वगैरह नहीं किया हुआ है। इनफैक्ट यहाँ पर जहाँ से हम लोग कमा के खा रहे थे वहाँ से भी हम लोग को बाहर निकाल दिया गया, तो इसी वजह से यहाँ पर जो ये नक्सलिज्म है और ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती हैं, ठीक है। लेकिन एक क्वेश्चन ये भी है, जब ये लोग ऐसे बन जाते हैं, ठीक है, जब यहाँ पर आप कह सकते हो कि इस प्रकार से अटैक किए जाते हैं, मतलब कभी-कभी ऐसा होता है जो हमारे सोल्जर्स हैं वो भी शहीद हो जाते हैं इन नक्सलवादियों से लड़ते लड़ते, तो ऐसी सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए हमारी सरकार आज के टाइम पर क्या कर रही है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव हैं लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से लड़ने के लिए। सबसे पहला एक ग्रेहाउंड इनिशिएटिव देखने को मिलेगा। इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया था 1989 में, इसको एंटी नक्सल फोर्स बोला जाता है। ये एक नक्सलवादियों के अगेंस्ट में एक फोर्स तैयार की गई है जिसको डिप्लॉय किया जाता है। उसके बाद ऑपरेशन ग्रीन हट है, इस ऑपरेशन को भी चलाया गया था 2009-10 में स्टार्ट किया गया था। ये भी नक्सल अफेक्टेड जो एरियाज़ है, जैसे छत्तीसगढ़ में बहुत सारे एरियाज़ हो गए, ठीक है, सुकमा डिस्ट्रिक्ट में हमने हाल ही में देखा था एक बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ था। तो यहाँ पर क्या है, जो नक्सल अफेक्टेड बहुत सारे एरियाज़ हम लोग को देखने को मिलते हैं, वहाँ पर ये ऑपरेशन ग्रीन हंट चलाया गया था, जो एक तरीके से बहुत सारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनको वहाँ पर फैलाया गया था। तो ऑपरेशन ग्रीन हंट क्या है इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। उसके बाद और भी बहुत सारे हम लोग प्रोग्राम्स चलाते हैं, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम्स चलाते हैं। इसको लॉन्च किया गया था साल 2018 में। यहाँ पर हम लोग मेन फोकस रख रहे हैं कि इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स को, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर हालत काफ़ी बुरी है, जो पॉवर्टी गरीबी है वो काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ पर लोग काफ़ी बुरी तरह से स्ट्रगल कर रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ पर एक तरीके से अच्छा करना चीज़ों को, वहाँ पे चीज़ों को ट्रांसफॉर्म करना, बदलना, इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पर फोकस रख रहे हैं। बाय द वे एक क्वेश्चन आप लोगों से बनता है, हमारे पास कितने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, नीचे कॉमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताना। उसके बाद सरकार का एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जिसके रिगार्डिंग एक क्वेश्चन बना था पहले भी, उसका नाम है समाधान। अब समाधान का मतलब क्या है, देखो समाधान की पूरी फुल फॉर्म है। एस से स्मार्ट लीडरशिप, ए से एग्रेसिव स्ट्रैटेजी, एम से मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग, ए से एक्शनेबल इंटेलिजेंस, डी से dashboard based key performance indicator, H से हार्नेसिंग टेक्नोलॉजी, ए से action plan for each theatre, N से नो एक्सेस टू फाइनेंसिंग। तो ये है एक स्टॉप सोल्यूशन जिसको बोला गया समाधान। आई होप आपको इसकी फुल फॉर्म पता होगी। पहले एक क्वेश्चन बना है, बहुत सारे एग्जाम्स में समाधान के बारे में भी पूछा गया है। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म क्या है, कैसे हमारी सरकार टैकल कर रही है, कैसे ये फैल रहा है, आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। नाउ यहाँ पर अभी क्या किया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने अभी लगभग दो लोगों को बेल दे दी है, उनको बेल प्राप्त करवा दी है कि ये लोग यहाँ पर कहीं ना कहीं इनका जो इंटेंशन है वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बढ़ाने का नहीं था। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बढ़ाने का इनका इंटेंशन नहीं था, ऐसा यहाँ पे बोला गया। और इन दोनों व्यक्तियों को यूएपीए एक्ट के अंडर में अरेस्ट किया गया था। आपको मालूम होगा यूएपीए का मतलब है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट। ठीक है, मान लो कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करी जा रही हैं किसी व्यक्ति के थ्रू जो कि इंडिया की सोवरेनिटी या फिर टेरिटोरियल इंटीग्रिटी के अगेंस्ट में है, ठीक है, तो उसको चार्ज किया जा सकता है, उसको कस्टडी में लिया जा सकता है यूएपीए एक्ट का इस्तेमाल कर कर। तो इस एक्ट का इस्तेमाल करके हमने यहाँ पर इन दो लोगों को अरेस्ट किया था। लग रहा था कि इनका टेररिज्म से लिंक है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इस चीज़ को ऑब्जर्व करते हुए बोला इनका कोई इंटेंशन नहीं है टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को आगे फर्दर बढ़ाने का, इस वजह से इनको बेल दी जा रही है। आई होप आपको ये आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पर आता है एक आर्टिकल। अब यहाँ पे बात की गई है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 के बारे में। अभी हमने जी ट्वेंटी समिट के बारे में डिस्कशन किया, क्या क्या बातचीत हुई है, लेकिन दूसरा आर्टिकल कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26, यहाँ पर ये एक तरीके से सी ओ पी 26 लगभग 31 अक्टूबर को ये मीटिंग चल रही है, एक तरीके से एनवायरनमेंट को लेकर बातचीत चल रही है। लेकिन अभी यहाँ पर सी ओ पी 26 मतलब इस कॉन्फ्रेंस से पहले इंडिया ने यहाँ पर कुछ हाईलाइट किया है। इंडिया ने यहाँ पर एक साइट बना रखी है, ठीक है। अब यहाँ पर उसमें कुछ हाईलाइट किया है, क्या क्या हाईलाइट किया है, बहुत अच्छा आर्टिकल है और बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर जानने को मिलने वाली है। तो अभी यहाँ पर जो ये, अ, सी ओ पी 26 है, ये ग्लासगो स्कॉटलैंड के अंदर हो रहा है, लेकिन उससे पहले इंडिया ने एक वेबसाइट बना रखी है, ठीक है, जिसको इंडियन क्लाइमेट एक्सपर्ट्स के थ्रू बनाया गया है। अब यहाँ पर इन्होंने इस वेबसाइट पर क्या बताया, इस वेबसाइट पर बताया गया है कि कौन-कौन सी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। देखो मैं डेवलप्ड बोल रहा हूँ, लास्ट में ईडी लगाए, जैसे कि यहाँ पर यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ये सारी कंट्रीज़ डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर ग्रोथ ऑलरेडी हो चुकी है। तो यहाँ पर इस वेबसाइट पर, जो कि भारत की वेबसाइट है, इन्होंने यहाँ पर यह बताया है जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, ठीक है, इन्होंने कितना पोल्यूशन किया था बहुत पहले, पोल्यूशन कर करके ही तो यहाँ पर ये लोग डेवलप्ड बने हैं, ठीक है। ऑब्वियसली इकॉनमी ग्रो हुई है, बहुत सारे इंडस्ट्रियलाइजेशन किया है, पोल्यूशन हुआ है, उसके वजह से तो यहाँ पर ये लोग कंट्रीज़ ग्रो हुई हैं। तो यहाँ पर इसने वेबसाइट ने काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं कि बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं, पुरानी कंट्रीज़, जैसे कि आप डेवलप्ड कंट्रीज़ है, खासकर यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इन्होंने बहुत ज़्यादा पोल्यूशन किया है। वेस्टर्न यूरोप ने बहुत ज़्यादा पोल्यूशन किया है। लेकिन आज के टाइम पर जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, अब मैं डेवलपिंग बोल रहा हूँ, डेवलपिंग के अंदर जैसे इंडिया, चाइना जैसी कंट्रीज़ आ जाएंगी, आज के टाइम पर ये कंट्रीज़ भी पोल्यूशन कर रही है। लेकिन हो क्या रहा है, इन कंट्रीज़ के ऊपर भी बराबर ही दबाव पड़ रहा है जैसे कि डेवलप्ड कंट्रीज़ के ऊपर पड़ रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये इंडिया का स्टेटमेंट है। इंडिया यहाँ पर मतलब कहना यह चाहता है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं इनके ऊपर ज़्यादा फोकस रखो, क्योंकि ये ऑलरेडी डेवलप हो चुकी हैं, ठीक है, ऑलरेडी डेवलप हो चुकी हैं, तो इनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर डालना चाहिए, इन लोगों को पोल्यूशन के अंदर ज़्यादा कट डाउन करना चाहिए as compare to the developing countries. जैसे मतलब इंडिया चाइना के मामले में ऑस्ट्रेलिया, यूएस, इन सबको थोड़ा सा ज़्यादा अपने ऊपर कंट्रोल करना चाहिए, ज़्यादा पोल्यूशन को कंट्रोल करना चाहिए, ये मेन फोकस रखा गया है।
इंडिया, चाइना जैसी कंट्रीज़ आज के टाइम पर ग्रोइंग कंट्रीज़ है, रेगुलरली ग्रो हो रही हैं। तो यहाँ पर क्या है, अभी यहाँ पर हम लोग एकदम से पोल्यूशन कट नहीं कर सकते हैं, एकदम से इंडस्ट्रियलाइजेशन को नहीं रोक सकते हैं। अगर रोक दें तो इकॉनमी वगैरह एकदम से डाउन हो जाएगी और भी बहुत सारे क्राइसिस आने वाले टाइम पर कंट्री के अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो ये सारी प्रॉब्लम्स जनरेट हो सकती हैं। इस वजह से हम लोग एकदम से ये काम नहीं कर सकते। इस वजह से टारगेट काफ़ी लंबा रखा जाता है। आपको मालूम होगा लगभग चाइना ने 2050, 2060 ऐसे ऐसे टारगेट्स रख रखे हैं कि हम लोग इतने टाइम तक नेट जीरो एमिशन कर पाएंगे। तो ये फोकस रखा गया है। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ और बोली गई, जैसे कि ये जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हो गई, ठीक है, अब ये जो कंट्रीज़ हैं ये क्या कर सकती हैं, कहीं ना कहीं और सपोर्ट कर सकती हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ को। इनको बहुत सारी टेक्नोलॉजीज प्रोवाइड करवा सकती हैं, फाइनेंस प्रोवाइड करवा सकती हैं, पैसा प्रोवाइड करवा सकती हैं, ताकि डेवलपिंग कंट्रीज़ जल्द से जल्द इस सिचुएशन से बाहर निकलें, जल्द से जल्द यहाँ पर जो पोल्यूशन है इसको कम किया जा सके। I hope आपको एक एक चीज़ क्लियर हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर यही बोला गया है, जैसे मैंने आपको बताया कि जो वेबसाइट है, वेबसाइट का नाम क्या है मैंने आप लोगों को बता दिया। आ, ये जो एक तरीके से एक वेबसाइट बनाई गई थी इंडियन क्लाइमेट एक्सपर्ट्स के थ्रू, जिन्होंने यहाँ पर ये सारी चीज़ें मेंशन करी हैं। डेटाबेस यहाँ पर दिया है कि बहुत सारी कंट्रीज़ जो डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो ऑलरेडी पोल्यूशन कर चुकी हैं, उनके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस रहना चाहिए। उनको उनके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस होने का मतलब यह है कि उनको ज़्यादा पोल्यूशन कम करना चाहिए, ठीक है। हम लोगों के पास एक एक नॉर्मल स्ट्रेस रहना चाहिए डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर, क्योंकि हम लोग यहाँ पर एकदम से सब कुछ बंद नहीं कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। आप लोग रीड करोगे, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको वही प्रोवाइड करवाई है जो कि यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। अब उसके बाद बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर बात करता है यूरोपियन यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स के बारे में। तो यूरोपियन यूनियन और यूएस ने मिलकर जो भी इनके पुराने विवाद चल रहे थे स्टील को लेकर, एल्यूमिनियम को लेकर, होता क्या था, जो स्टील और एल्यूमिनियम है, जो भी ट्रेड व्यापार चलता था दोनों कंट्रीज़ के बीच में, उसके ऊपर टैरिफ लगा दिया जाता था और भी बहुत सारी ड्यूटीज़ लगा दी जाती थी। अब ये जो टैरिफ लगाया गया था वो डोनाल्ड ट्रंप के थ्रू लगाया गया था। नाउ अब इस डिस्प्यूट को ख़त्म किया गया है। अब यहाँ पर जो डिस्प्यूट है इसके ऊपर काफ़ी राहत मिली, आप लोग देख पाओगे यूएस और यूरोपियन यूनियन ने संडे में मिलकर अपना ये डिस्प्यूट को ख़त्म किया है, ऐसा बोला गया। यूएस और यूरोपियन यूनियन ने जो लगभग बहुत लंबा डिस्प्यूट हो चुका था, डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पर एक काम किया था, बहुत सारे टैरिफ्स लगा दिए थे, उनके ऊपर अभी रोक लगाई गई है। तो जी ट्वेंटी लीडर्स जहाँ पर भी बातचीत हुई थी वहीं पर ये सोल्यूशन भी लेकर आया गया है, वहीं पर यह बातचीत की गई है यूएस और यूरोपियन यूनियन के बीच में। तो जो बाइडन ने यहाँ पर यह बोल दिया है कि जो भी यूरोपियन यूनियन से यहाँ पर आता है सामान, स्टील आ गया, एल्यूमिनियम आ गया, इसके ऊपर जो भी टैरिफ लगाया जाता था डोनाल्ड ट्रंप के थ्रू इम्पोज किया गया था टैरिफ 2018 में, उन टैरिफ को कर दिया जाएगा रिमूव। अब यहाँ पर उनको हटा दिया गया है। अब जो ट्रेड है वो और ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा, जो व्यापार है वो और ज़्यादा अच्छी तरीके से चलेगा, यूरोपियन यूनियन को भी काफ़ी बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा। लेकिन उसके बदले में यूएस को क्या मिलेगा, तो यूएस के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जिसके ऊपर यूरोपियन यूनियन ने भी टैरिफ लगा रखा है, अब वो भी टैरिफ हटा दिए गए हैं। जैसे कि यूएस अपने विस्की हो गया या फिर उसके बाद यहाँ पर पावर बोट हो गया, हार्ले डेविडसन मोटरसाइकिल्स हो गई, ये सब यहाँ पर प्रोवाइड करवाता था यूरोपियन यूनियन को। इनके ऊपर भी बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगे हुए थे, लेकिन रिटेलिएशन में इन रिस्ट्रिक्शंस को भी हटाया गया है। मतलब दोनों के रिलेशन थोड़े से और ज़्यादा बेहतरीन हुए हैं। उसके बाद दोनों कंट्रीज़ ने मिलकर फोकस रखा है कि हम लोग क्लाइमेट चेंज को भी टैकल करने वाले हैं। ये सारी बातचीत जब जी ट्वेंटी लीडर्स आपस में बैठकर बातचीत कर रहे थे, जी ट्वेंटी समिट की बहुत सारी वीडियोज़ अपलोड हो चुकी हैं यूट्यूब पर, वहाँ पर बहुत सारे चैनल्स ने अपलोड कर रखा है, वहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इस प्रकार से वो मीटिंग होती है। ठीक है, तो वहाँ पर आप कह सकते हो कि ये सारी चीज़ें मेंशन करी गई हैं कि अभी यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ मिलकर क्लाइमेट चेंज को टैकल करने पर भी फोकस रख रही हैं। और आपको मालूम होगा हाल ही में यूएस यूरोपियन यूनियन ने मिलकर एक चीज़ और फोकस रखी है, मीथेन प्लेज को लिया है। मतलब जो मीथेन ग्रीन हाउस गैस है उसको भी हम लोग कम से कम करने वाले हैं, उसका पोल्यूशन भी कम से कम करने वाले हैं। आई होप आपको ये आर्टिकल भी अच्छे से क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद एक आर्टिकल ये है, navy takes delivery of warship. अब इसके में क्या है, इसमें यह है कि हम लोग अपना एक शिप ले चुके हैं। यहाँ पर एक प्रोजेक्ट है हमारा और उस प्रोजेक्ट का नाम है फिफ्टीन बी, ठीक है, प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी नाम है। अब यहाँ पर हम लोग बहुत सारे जो शिप्स हैं वो बना रहे हैं और उसको एक तरीके से लेंगे, अपने नेवी के अंदर इंडक्ट करेंगे। तो अभी हमने क्या करा है, जो एक तरीके से डिस्ट्रॉयर है, डिस्ट्रॉयर यहाँ पे बड़े बड़े जहाज़ होते हैं, बड़े बड़े शिप होते हैं जो कि डिस्ट्रॉय, दूसरी चीज़ों को डिस्ट्रॉय करने के काम में आते हैं। इनके ऊपर मिसाइल्स वगैरह और भी बहुत सारे वेपन्स, हथियार वगैरह लगा दिए जाते हैं। ठीक है, तो ये डिस्ट्रॉयर होता है। इस जो डिस्ट्रॉयर है इसका नाम है विशाखापत्तनम। ठीक है, विशाखापत्तनम को बनाया गया है कहाँ पर, मझगांव डॉक लिमिटेड के अंदर। अब यहाँ पर इसको डिलीवर कर दिया गया है हमारी नेवी को। ठीक है, पिछले ही फ्राइडे इसको डिलीवर किया गया और लगभग यहाँ पर तीन साल से डिले हो रहा था, लेकिन अब यहाँ पर फिलहाल इसको अभी डिलीवर कर दिया गया है, बनाकर तैयार हो चुका है। कौन सा, विशाखापत्तनम। ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। और उसके बाद बोला जा रहा है कि हमारे ये जो नेवी के अंदर कमीशन मतलब वर्किंग के अंदर आ जाएगा बहुत जल्दी। अभी और भी बहुत सारे ट्रायल्स होंगे, उसके बाद ये जल्दी यहाँ पर वर्किंग में भी आ जाएगा। अब इस शिप के काफ़ी सारे फीचर्स बताए गए हैं। 163 मीटर लंबा सा ये वॉरशिप है और इसके अंदर जो वज़न है वो और ज़्यादा है, 7400 टन्स का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। मैक्सिमम स्पीड इसकी 30 नॉट्स की यहाँ पर बताई जा रही है। उसके बाद अभी यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन नेवी ने हमें संडे में दी है। ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ना इस शिप को बनाने का, इसको 2011 में ही साइन कर दिया गया था। लगभग 29,643 करोड़ रुपीस का ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था और इसको हमने खुद अपने कंट्री के अंदर बनाया है। ठीक है, ऐसा यहाँ पर आप लोग देख पाओगे। उसके बाद जो हमारे डायरेक्टरेट ऑफ एक तरीके से नेवल डिज़ाइन है, ठीक है, डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिज़ाइन है, उन्होंने यहाँ पर इसको प्रॉपरली बनाया है। देन उसके बाद मतलब कि जो बनाया गया है वो खासकर मझगांव जो डॉक लिमिटेड है उन्होंने इसको बनाया है। लेकिन साथ ही साथ बोला गया है ये जो प्रोजेक्ट फिफ्टी फिफ्टीन ए का डिस्ट्रॉयर था कोलकाता क्लास वाला, ठीक है, ये हमारा पुराना वाला कोलकाता क्लास वाला डिस्ट्रॉयर है, लेकिन आज के टाइम पर लगभग हम लोग चार और जहाज़ को बना रहे हैं। एक विशाखापत्तनम हो गया जिसके बारे में अभी आपने देखा, विशामक विशाखापत्तनम के बाद दूसरा है मोरमुगांव, तीसरा है इम्फाल और चौथा है सूरत। ये यहाँ पर इंडिया के मैप के चारों जगह का, मतलब जो चारों कॉर्नर हैं हमारे भारत के, चारों कॉर्नर के जो नाम है वो लिए गए हैं। अलग अलग इसी प्रकार से नाम के शिप्स को बनाया जा रहा है। नौ जो विशाखापत्तनम है, ये जो शिप है इसके अंदर ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल्स को रखा गया है। सुपरसोनिक मिसाइल्स के साथ साथ आप कह सकते हो long range surface to air missiles भी रखी गई हैं, प्लस टॉर्पीडो वगैरह हैं, एंटी सबमरीन चीज़ें भी रखी गई हैं, मतलब कि सबमरीन्स वगैरह को भी उड़ा सकता है ये जो शिप है। इसके अंदर काफ़ी सारी कैपेबिलिटी हम लोग देख पा रहे हैं। उसके बाद ये नेवी को एक तरीके से दे दिया गया है अभी तो, लेकिन अभी इसको कमीशन किया जाएगा कुछ टाइम बाद, ठीक है। ये भी आप लोग को ध्यान रखना है, ये भी इसके अंदर चीज़ें मेंशन की गई हैं। I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। उसके बाद बोला गया देखो इस शिप के अंदर पावर बहुत है, पावर इतनी है कि लगभग यहाँ पर ये 4000 नॉटिकल माइल्स तक यहाँ पर जा सकता है 14 नोट्स की स्पीड पर, तो काफ़ी लंबा ट्रैवल कर सकता है। प्लस एक स्टील्थ शिप है, स्टील्थ शिप मतलब यहाँ पर रडार के अंडर में भी यह आना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ये रडार की पकड़ में भी आ, मतलब नहीं आ सकता, ऐसा यहाँ पर बोला जा जाएगा। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है ये शिप कौन से प्रोजेक्ट के अंडर में है। विशाखापत्तनम ये शिप है, इसको बना लिया गया है, नेवी को डिलीवर कर दिया गया है, जल्दी कमीशन हो जाएगा। फीचर्स क्या हैं, सारी चीज़ें, सारे एस्पेक्ट्स यहाँ पर इस आर्टिकल के क्लियर हो चुके हैं। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ, और क्या है हमारी इंपॉर्टेंट। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर यहाँ पर काफ़ी सारे आर्टिकल्स है, पॉलिटिक्स से भरे हुए हैं, यहाँ पर इनको आपको स्किप करना है। पेज नंबर टेन पर आएंगे, यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स हैं, जैसे कि ये वाला आर्टिकल हमारे लिए कुछ इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन है मैं आप लोग को बता देता हूँ। जाइडस कैडिला के बारे में चर्चा हो रही है, तो जाइडस कैडिला ने एक वैक्सीन बनाई है कोविड नाइन्टीन से लड़ने की, आपको मालूम होगा जाइकोव डी उस वैक्सीन का नाम है, है ना। तो अभी इसका जो प्राइस है उसको कट डाउन कर दिया गया है, उसी को लेकर चर्चा की गई। प्राइस कम करके टू सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर डोज यहाँ पर कर दिया गया है, ऐसी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं, ठीक है। और एक ये निडल फ्री वैक्सीन आपको देखने को मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ एक जेट एप्लीकेटर के मदद से यहाँ पर इस वैक्सीन को इंजेक्ट किया जाएगा। और इसकी कॉस्ट मैंने आपको बता ही दी है कितनी कर दी गई है, टू सिक्सटी फाइव पर डोज कर दी गई है। एक टाइम पर यही जो वैक्सीन है वो बहुत ज़्यादा महंगी बिक रही थी, लगभग नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ की तीन डोजेस बिक रही थी, लेकिन आज के टाइम पर इसका रेट घटा दिया गया है। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन यही दी गई है, बाकी यहाँ पर कुछ भी ऐसा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा। पंजाब गवर्नमेंट यहाँ पर आज के टाइम पर पूरा फोकस रख रही है इंडस डॉल्फिन के ऊपर। ये एक तरीके से इंडस रिवर डॉल्फिन है, आज के टाइम पर इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर में आती है, जो आईयूसीएन का स्टेटस है, ठीक है।
IUCN का जो स्टेटस, IUCN की फुल फॉर्म क्या होती है? International Union for the Conservation of Nature. अब यहाँ पर यह बताता है कि कौन-कौन सी जो जानवर हैं वो खतरे में हैं, इनकी प्रजातियों को खतरा है, अगर इनको नहीं बचाया गया तो ये जानवर ख़त्म हो जाएंगे। तो यहाँ पर IUCN के अंदर ये भी एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आता है, मतलब इसकी जान को भी खतरा है, अगर इस डॉल्फिन को नहीं बचाया गया तो आने वाले टाइम पर यह भी विलुप्त एक्सटिंक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या है कि एक सेंसस शुरू होने वाला है इस डॉल्फिन को लेकर। तो जो पंजाब सरकार है वो यहाँ पर सेंसस शुरू करेगी। ये इंडस रिवर डॉल्फिन का साइंटिफिक नेम क्या होता है, पहली चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखना है, साइंटिफिक नेम होता है प्लेट, प्लेटिनिस्टा गैंगेटिक माइनर, ठीक है। तो प्लेटिनिस्टा गैंगेटिक माइनर करके यहाँ पर इसका नाम है, इसके बारे में आपको ध्यान देना है। एक फ्रेश वाटर डॉल्फिन है जो कि रिवर ब्यास में पाई जाती है। और उसके बाद आज के टाइम पर पंजाब सरकार फोकस ये रख रही है कि हम लोग एक नया सेंसस यहाँ पर बनाएं इन डॉल्फिन्स को लेकर, और आज के टाइम पर इन डॉल्फिन्स को लेकर एक प्रोटेक्शन दे रही है पंजाब सरकार, प्लस साथ साथ डॉल्फिन के साथ साथ इनका जो नेचुरल हैबिटेट है उसको भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा रही है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर बोला जाता है पहले ना ये डॉल्फिन सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ही पाई जाती थी, लेकिन 2007 में हुआ क्या, जो इंडस डॉल्फिन है इसको भारत के अंदर भी डिस्कवर किया गया, जो पंजाब का हरिके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पर भी डिस्कवर किया गया। तब से ही हम लोग इसको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन दे रहे हैं, क्योंकि अदरवाइज़ ये डॉल्फिन बहुत ज़्यादा कम ही मात्रा में आपको देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। इसकी जब से डिस्कवरी हुई है तब से ही हम लोग यहाँ पर इसको प्रोटेक्शन देने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि बहुत कमी से एनिमल देखने को मिलता है। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो डॉल्फिन है इंडस रिवर डॉल्फिन, इसको डिक्लेयर किया गया है state aquatic animal of Punjab. मतलब पंजाब का स्टेट एक्वाटिक एनिमल क्या है तो वो है डॉल्फिन। इसको डिक्लेयर किया गया था 2019 में, तो ये भी आप लोग यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर सरकार डॉल्फिन को लेकर क्या काम कर रही है उसके बारे में आगे चीज़ें मेंशन करी गई हैं, वो भी आप लोगों को मालूम है। डॉल्फिन का नाम क्या है आप लोगों को पता होना चाहिए, इसका साइंटिफिक नेम क्या है। दूसरी चीज़ यहाँ पर IUCN के अंदर इसका क्या स्टेटस है वो पता होना चाहिए, क्यों है चर्चा में ये भी आप लोगों को पता चल गया है, क्योंकि यहाँ पर पंजाब सरकार आज के टाइम पर इसको लेकर काम कर रही है। ओके, देखो रिसर्च वगैरह इसके ऊपर चलती रहती है, रिसर्च के अलावा टूरिज्म वगैरह तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता है, वो हमारे लिए कुछ खास इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, जो भी इंपॉर्टेंट था वो हमने डिस्कस कर लिया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद आएंगे पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। एक ही आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बात की गई है चाइना आज के टाइम पर बहुत सारे चैलेंजेस से लड़ रहा है, अपनी खुद की इकॉनमी जो है काफ़ी स्लो हो चुकी है, काफ़ी बुरी तरह से इकॉनमी से सफ़र कर रहा है। बहुत सारे इंसिडेंट्स हम लोगों ने देखे चाइना के अंदर जिसकी वजह से इकॉनमी बर्बाद हुई है। उसके बाद कोरोना वापस से यहाँ पर आप देख पाओगे आउटब्रेक कर चुका है चाइना के अंदर, बहुत सारे एरियाज़ में नए नए केसेस निकल कर आ रहे हैं, बहुत सारे एरियाज़ में बहुत ज़्यादा लॉकडाउन लगा दिया गया है, उसकी वजह से आज के टाइम पर चाइना इन चैलेंजेस से लड़ रहा है। उसको लेकर एक आर्टिकल ये पब्लिश किया गया। यहाँ पे बोला गया चाइना की सरकार आज के टाइम पर ग्रैपलिंग कर रही है, लड़ रही है अपने काफ़ी सारे चैलेंजेस से, और इसी की वजह से इन्होंने यहाँ पर जो ये समिट्स हैं वो अटेंड नहीं करे हैं, ना ही जी ट्वेंटी समिट अटेंड किया, ना ही उसके बाद यहाँ पर ये कोप ट्वेंटी सिक्स अटेंड कर रहे हैं, ठीक है।
ये आप लोग देख पाओगे। उसके बाद यहाँ पे बोला गया लगभग काफ़ी अच्छे से रिकवरी हो चुकी थी, लेकिन जो चाइना की एक्टिविटी है अक्टूबर के महीने में वो काफ़ी हद तक गिरी है। एक तरीके से इनकी इकॉनमी काफ़ी गिरी है, इकॉनमी के अंदर कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला है, पावर क्राइसिस देखने को मिले हैं। हाल ही में आपको मालूम होगा पूरा ब्लैकआउट हो चुका था, चाइना के अंदर कोल का क्राइसिस देखने को मिला था, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मैंशन की गई हैं। यहाँ पर जो भी सामान है वो कोयला है उसकी कमी पड़ गई थी। उसके बाद इन सारी प्रॉब्लम से यहाँ पर चाइना ने टैकल किया है। उसके बाद आज के टाइम पर जो केसेस हैं कोविड के वो वापस से निकल कर आ रहे हैं। अभी तक चाइना अपनी ज़ीरो कोविड स्ट्रेटजी को मेंटेन कर रहा था, इंटरनेशनल ट्रैवल के ऊपर पूरी तरह से रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे थे। अभी तक यहाँ पर इस प्रकार से चीज़ों को फॉलो किया जा रहा था, बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से यहाँ पर चीज़ों को कंट्रोल किया गया था। लेकिन अभी हमने देखा लगभग 400 के आसपास केसेस निकल कर आए हैं पिछले दो सप्ताह के अंदर। और दिक्कत वाली बात यह है कि अलग अलग जगह से केसेस निकल कर आए, जिसकी वजह से अलग अलग जगह पर एक बहुत ज़्यादा सख्त लॉकडाउन लगा दिया गया है। इसकी वजह से जो इकॉनमी है वो और ज़्यादा डाउन जा चुकी है और आने वाले टाइम पर भी फर्दर स्क्वीज़ होने वाली है। इसको लेकर चाइना आज के टाइम पर अपने चैलेंजेस से लड़ रहा है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। उसके बाद इसी चक्कर में जो यहाँ पर जो चाइना है इन्होंने काफ़ी सारी जो मीटिंग्स है उसको अटेंड नहीं करी हैं। उसके बाद बोला गया चाइना आखिरी टाइम में साल 2020 में जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट हैं शी जिनपिंग, ये 2020 में म्यांमार ही गए थे। म्यांमार के बाद यहाँ पर चाइना जब गए उसके बाद जब ये कोविड आउटब्रेक हुआ उसके बाद से अभी तक यहाँ पर एक कहीं पर भी नहीं गए और उसी की वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो आज के टाइम पर जो ये मीटिंग है इनको भी स्किप किया गया है, चाहे वो जी ट्वेंटी की मीटिंग हो रोम के अंदर, चाहे वो सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स हो कहाँ पर स्कॉटलैंड के अंदर ग्लासगो में, इन सबको यहाँ पर एक तरीके से स्किप किया गया है इनके थ्रू, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी सारे चैलेंजेस फेस करने मिल रहे हैं इस वजह से। उसके बाद यहाँ पर आगे की चर्चा की गई है, ब्लैकआउट हमने देखा, ब्लैकआउट के बारे में मैंने आपको बता दिया कि वहाँ पर रॉ मटेरियल के क्राइसिस देखने को मिले, अच्छा कोल वहाँ पर प्रोडक्शन हुआ नहीं, कोल की कमी पड़ी, उसकी वजह से यहाँ पर चाइना के जो कोल माइंस है वो भी यहाँ पर एक तरीके से जो है लैक में रहे, वहाँ पर कोयले की कमी पड़ी है और उसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ, बिजली वगैरह काफ़ी हद तक डाउन रही। उसकी वजह से देखो बिजली जब डाउन रही है, पावर ब्लैकआउट हुआ है, तो उसका इफेक्ट भी इंडस्ट्रीज़ के ऊपर बहुत बुरा पड़ता है, क्योंकि क्या है इंडस्ट्रीज़ लगातार चल रही हैं, वो भी इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर चल रही हैं। अब यहाँ पर अगर यहाँ पर उनको दो तीन घंटे की बिजली ना मिले तो उनका बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है और वही लॉस हमारे इकॉनमी के अंदर, कंट्री की इकॉनमी के अंदर कॉन्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है, ये चीज़ें मैंशन करी गई हैं। उसके बाद बड़ी बड़ी कंपनीज वहाँ पर अभी ठप हुई, आपको मालूम होगा एवर ग्रांडे का ये क्राइसिस देखने को मिला, जो एवर ग्रांडे बहुत ज़्यादा इसके ऊपर उधारी का आज के टाइम पर लोन चढ़ा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर उधार चुकाना है वो आज के टाइम पर क्राइसिस में निकल कर आया। एवर ग्रांडे के बाद आज के टाइम पर आप देख पाओगे जो अलीबाबा ग्रुप है वो भी एकदम से बेकार सा हो गया है। तो बहुत सारे क्राइसिस चाइना के अंदर देखने को मिल रहे हैं, चाइना बहुत बुरी तरह से लड़ रहा है और ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। देखो एवर ग्रांडे और अलीबाबा के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया है, जो कि मैंने अभी आप लोगों को बताया। आई होप आपको ये भी क्लियर हो चुका है अच्छे से। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आज है मंडे, तो मंडे में जो बिजनेस सेक्शन होता है वो नहीं आता है। उसके बाद स्पोर्ट्स सेक्शन में कुछ खास आर्टिकल नहीं चल रहा है, कुछ खास आएगा स्पोर्ट्स सेक्शन में तो डेफिनेटली हम लोग डिस्कस करेंगे। अभी जो मैचेस चल रहे हैं वही आपको मालूम होगा। अभी यहाँ पर इंडिया न्यूजीलैंड का मैच था, वो आपको पता ही है क्या हुआ है। आप चलते हैं हम लोग अपने एडिटोरियल्स पर।
तो देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लगभग तीन से चार आर्टिकल हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। ये वाला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एमजी नरेगा के बारे में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर बात की गई है पेगासस को लेकर। अभी यहाँ पर क्या हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने पेगासस स्पाईवेयर को लेकर एक कमेटी का गठन करने के लिए बोल दिया गया है, फॉर्मेशन कर दिया है कमेटी का। वो कमेटी क्या है सब कुछ डिस्कस करेंगे, लेकिन ऑथर यहाँ पे बोल रहे हैं कमेटी की ज़रूरत ही नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट के पास अपने पास खुद इतनी पावर्स हैं कि कमेटी की ज़रूरत ही नहीं थी, कमेटी बनानी नहीं थी, ठीक है। लेकिन चलो कोई बात नहीं, आर्टिकल हम डिस्कशन करेंगे क्या क्या यहाँ पर बोला गया है। उसके बाद आर्टिकल, आज का आर्टिकल ऑफ द डे, बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा हुआ है। GS paper three food and security का आपका टॉपिक है, वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आज के टाइम पर स्कूल्स वगैरह खुल रहे हैं तो आपको न्यूट्रिशन के ऊपर काम करना पड़ेगा। आज के टाइम पर जो बच्चे हैं उनकी सबसे बुरी हालत है क्योंकि वो न्यूट्रिशन के अंदर लैक कर रहे हैं भारत के अंदर, ये चीज़ें मैंशन की गई हैं। उसके बाद एक लास्ट एडिटोरियल है वो ये है जिसको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे बात की गई कि बहुत सारे लोगों को डेथ पेनल्टी दे दी जाती है, लेकिन ऐसे लोग भी जिनको पहले से वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, उनका माइंड बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, ठीक है, तो ऐसे लोगों को यहाँ पर डेथ पेनल्टी देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए, उसको लेकर डिस्कशन किया गया है। यहाँ पर हम लोग इसको भी डिस्कस करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। सबसे पहला आर्टिकल बात करता है एमजी नरेगा को लेकर, ठीक है। अभी यहाँ पर चर्चा की गई जो एमजी नरेगा है उसके अंदर जो फंड है उसका डार्थ पड़ गया, मतलब कि उसका काल पड़ गया था। एमजी नरेगा के अंदर जो फंड है वो ख़त्म हो चुका है, उसको लेकर इस आर्टिकल में सारी चीज़ें बताई गई हैं। मैं नोट्स के फॉर्म में डिस्कशन करूंगा जैसा मैं हर बार करता रहता हूं, ठीक है। तो यहाँ पर आर्टिकल जीएस पेपर टू के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। जीएस पेपर टू में हमारे बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, पॉवर्टी करके, government policies and interventions, plus GS paper three में भी टॉपिक्स आते हैं, employment issues related to development. तो इन सब टॉपिक्स के रिगार्डिंग ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाने वाला है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जो एमजी नरेगा है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ठीक है। अब मैं आगे से इसको एमजी नरेगा ही बोलूँगा, इसके बारे में ध्यान रखना है। हुआ क्या, एमजी नरेगा के अंदर जो फंड है उसकी अभी कमी पड़ गई, जो स्टेट्स हैं उनके पास फंड की कमी पड़ गई है। अब सबसे पहले हम लोग सीखेंगे ये एमजी नरेगा स्कीम क्या है, उसके बाद हम लोग इसके इश्यूज़ को डिस्कस करेंगे, आखिरकार ये दिक्कतें हैं क्या एमजी नरेगा स्कीम के साथ साथ, ठीक है। और इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं। अगर आप लोग प्रीवियस ईयर के मेंस के क्वेश्चन पेपर उठाओगे वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन इसी प्रकार से पूछे गए हैं। इस स्कीम के बारे में बताओ और इस स्कीम के रिगार्डिंग क्या इश्यूज़ हैं, क्या प्रॉब्लम्स हैं, वो डिस्कस कर रहे हैं। देखो यहाँ पर कोई स्कीम के स्कीम के बारे में डायरेक्टली नहीं पूछा जाएगा, किसने लॉन्च करी है, कब लॉन्च की है, ऐसी क्वेश्चन यहाँ पर आए ही नहीं है, खासकर यूपीएससी में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, तो डायरेक्टली आपसे यहाँ पर ये चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी, पूछा यह जाएगा कि आप कितना एनालिटिकल बेसिस पर लिख सकते हो, प्लस उसके बाद क्या क्या इश्यूज़ यहाँ पर इस स्कीम के अंदर देखने को मिल रहे हैं वो क्या है, तो सब कुछ यहाँ पर डिस्कस करेंगे हम लोग। सबसे पहली बात, यहाँ पर जो स्कीम है Mahatma Gandhi national rural guarantee employment act, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट, हाँ वही। तो यहाँ पर इसको पहले एक तरीके से लॉन्च किया गया था बहुत पहले दो हज़ार पाँच में, लेकिन उसका नाम यहाँ पर national rural employment guarantee act ही हुआ करता था। आगे बढ़ाकर यहाँ पर इसको एक तरीके से महात्मा गांधी भी लगा दिया गया है। और उसके बाद आपको ध्यान देना है, इस स्कीम का मेन काम यह है कि एम्प्लॉयमेंट, इसके अंदर एक एम्प्लॉयमेंट वर्ड आ रहा है ना, हाँ, तो रोज़गार प्रोवाइड करवाने का ये स्कीम काम करती है। खासकर जो अनस्किल्ड लेबर हैं, मजदूर लोग हैं, उनको यहाँ पर ये काम प्रोवाइड करवाती है। काम प्रोवाइड करवाने के बाद डेफिनेटली जब वो काम करेंगे तो उसके बदले में उनको मजदूरी भी यानी वेजेस उनको प्रोवाइड करवाती है। ठीक है, ये जो स्कीम है मैंने आपको बताया demand driven wage employment scheme है। यहाँ पर एक तरीके से मजदूर को हायर किया जाएगा और उनको यहाँ पर उनकी मजदूरी प्रोवाइड करवाई जाएगी। ये जो स्कीम है पूरी तरह से वर्क करती है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के अंदर में। और यहाँ पर जितने भी एडल्ट मेंबर हैं, ठीक है, एडल्ट मेंबर क्या कर सकते हैं यहाँ पर एक तरीके से जिनके पास भी जॉब कार्ड है, जॉब कार्ड के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है, वो सब इस स्कीम के अंडर का फ़ायदा उठा सकते हैं, वो सब यहाँ पर इस स्कीम के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। ये जो स्कीम है इसका मेन काम यह है कि 100 डेज़ का, मतलब कि कम से कम 100 दिन का काम तो देना ही देना है यहाँ पर किसी भी वर्कर को, ठीक है, अनस्किल्ड वर्कर को 100 दिन का काम दे दो और 100 दिन का काम करते रहेंगे साल के अंदर, तो उसके साथ साथ उनको वो पैसा भी मिलता रहेगा। तो इससे कहीं ना कहीं वो अपना जो लाइफ है उसको आराम से काट पाएंगे, ये हमारा फोकस रहता है। कहीं ना कहीं पॉवर्टी को कम करने के लिए भी यहाँ पर एम जी नरेगा स्कीम को लाया गया था। नाउ क्वेश्चन ये है, क्या सिर्फ 100 ही दिन दिए जाएंगे? बिल्कुल नहीं। देखो ये मिनिमम 100 दिन है, इसको इंक्रीज भी किया जा सकता है, बढ़ाकर इसको आगे भी कंटिन्यू किया जा सकता है और भी दिन के लिए वेजेस को प्रोवाइड किया जा सकता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पे बोला ये सभी जगह को, पूरे भारत को कवर करता है एक्सेप्ट 100% अर्बन पॉपुलेशन, मतलब कि कुछ ऐसे एरियाज है जहाँ पर सभी लोग शहर के रह रहे हैं, 100% शहर वाला एरिया है, सभी लोग अच्छी तरीके से डेवलप्ड हैं, तो यहाँ पर क्या है उस एरियाज़ को इस स्कीम के अंदर कंसीडर नहीं किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद मैंने जैसे बताया एडिशनल डेज़ को ऐड किया जा सकता है। यहाँ पर मान लो यहाँ पर कोई अनस्किल्ड वेज एम्प्लॉयमेंट उसको इंक्रीज़ करना है तो कोई कुछ कंडीशंस होती हैं वहाँ पर उसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। uh, जो एम जी नरेगा स्कीम है इसका जो सेक्शन 3 है क्लॉज 4, ये यहाँ पर बोलता है जो स्टेट्स, जो राज्य सरकार है वो कुछ प्रोविजंस बना सकती है कि वो कुछ और अलग से, मतलब 100 से ज़्यादा दिन वहाँ पर काम दे सके लोगों को, ये भी फोकस रखा जा सकता है। अब यहाँ पर इस स्कीम के अंडर में दिक्कतें क्या क्या आती हैं, सबसे बड़ी बात यह है, देखो प्रॉब्लम्स भी बहुत सारी आती हैं। सबसे पहली बात, जो वेज रेट है, जो मजदूरी दे रही है सरकार, वो बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। लो वेज रेट एक तरीके से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख पाओगे लगभग seventeen of the twenty one major states, मतलब कि 21 में से जो 17 स्टेट हैं वो बहुत ज़्यादा कम मजदूरी दे रही हैं, ठीक है। और यहाँ पर बोला गया जो वीमेन और मैन है उन दोनों के बीच में भी बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन, बहुत ज़्यादा भेदभाव हो रहा है। ये भी आप देख पाओगे कितना भेदभाव हो रहा है, मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। तो इसको लेकर एक डेटा पब्लिश किया गया था नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस के थ्रू, यहाँ पर डेटा पब्लिश किया है 2017 का। और 2017 का डेटा ये बताता है कि मान लो यहाँ पर कोई डेली वेज वर्कर है, यहाँ पर दो डेली जो मजदूरी यहाँ पर मजदूरी कमा कर खाने वाला इंसान है, तो वह क्या करेगा, जो मैन है, मैन को लगभग कितना रुपया दिया जा रहा है, टू सिक्सटी फोर रुपीज़ दिए जा रहे हैं और विमेन को टू ज़ीरो फाइव रुपीज़ दिए जा रहे हैं। तो आप डिस्क्रिमिनेशन देख रहे हो, हालांकि काम भी एक सा कहीं ना कहीं होगा। बहुत सारे हमारे सोसाइटी के अंदर ये भी एक बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है, जहाँ पर बहुत सारी कंपनीज भी होती हैं, बहुत सारी बड़ी बड़ी जगह भी होती है, वहाँ पर वुमेन को कम ही सैलरीज दी जाती हैं, ये आप लोग देख पाओगे। उसके बाद ये जो लो वेज रेट है, ठीक है, इसकी वजह से लोग इंटरेस्ट रखते नहीं है इसके अंदर कि यार इतनी कम मजदूरी मिल रही है तो इसकी वजह से क्या इंटरेस्ट रखें इसके अंदर, और इसी वजह से स्कीम यहाँ पर फेल मार जाती है बहुत सारी स्कीम्स। लेकिन ये स्कीम काम कर रही है कोविड के टाइम पर, हालांकि और ज़्यादा काम करी है, ये आपको ध्यान देना है। उसके बाद इस स्कीम के अंदर दूसरी बड़ी प्रॉब्लम यह है इनएडिक्वेट फाइनेंसिंग। प्रॉपर यहाँ पर पैसा प्रोवाइड नहीं किया गया है, यहाँ पर जो पैसा है प्रॉपर रहता नहीं है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट के पास यहाँ पर प्रॉपर पैसा नहीं आ पाता है, तो इसकी वजह से जो वेज है ऑब्वियसली जब स्कीम के अंडर आप पैसा प्रोवाइड करवाने की बात करो, जब आपके पास पैसा नहीं है तो आप लोगों को मजदूरी भी नहीं दे पाओगे। उसके बाद तीसरी एक सबसे बड़ा इशू निकल कर आता है delay in payment of wages. मतलब कि अब आपने देखो काम करवा लिया, काम करवाने के बाद जब पैसे देने की बारी आई तो यहाँ पर काफ़ी उसके अंदर देरी लगा दी। मैंने जैसे बताया बहुत सारे एरियाज़ में दो दो महीने लग जाते हैं उनको वेजेस प्रोवाइड करवाने के लिए, बहुत सारे कैटेगरीज को लेकर, तो इतना टाइम लग जाता है। मतलब देना तो कम से कम पंद्रह दिन के अंदर या और मतलब हद से इतना टाइम लग जाना चाहिए, चलो इतने टाइम में आप दे दो, लेकिन क्या है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं ये लोग वेजेस को प्रोवाइड करवाने में, ये आप लोग को ध्यान देना है, ठीक है। इसकी वजह से भी लोग अपना जो इंटरेस्ट है वो खो देते हैं इस स्कीम के अंडर में। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे एक तरीके से जो हमारा पी आर आई है, ठीक है, अब यहाँ पर ये जो एक तरीके से हमारे पी आर आई के जो पंचायत वगैरह देखने को मिलते हैं, इनका रोल भी बहुत ज़्यादा कम आपको देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर इनका रोल काफ़ी अच्छा होता है इस एम जी नरेगा स्कीम के अंदर, लेकिन इनका रोल जो है वो इनफेक्टिव है, ये लोग सही से काम नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर ये लोग सही से इस एक्ट को इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं, एक अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से ये एक्ट कहीं ना कहीं फेल मार रहा है। इसके पीछे कुछ इशूज़ ये हैं। उसके बाद जो large number of incomplete workers है उसके बारे में मेंशन किया गया कि आज के टाइम पर आप देख पाओगे जो बहुत वर्कर्स कह रहा हूँ, जो काम है बहुत सारा वो इनकम्प्लीट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो काम है एमजी नरेगा के अंदर वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा इनकम्प्लीट है, उसी वजह से क्वालिटी ऑफ वर्क काफ़ी हद तक कमी देखने को मिल जाती है, एक क्वालिटी का काम नहीं मिल पा रहा है, काम धीरे धीरे करवाया जा रहा है, बहुत ज़्यादा इनकम्प्लीट अधूरा काम हो रहा है, तो इसकी वजह से भी एक ये भी बहुत बड़ा इशू आपको एमजी नरेगा के अंदर देखने को मिलेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इसके वे फॉरवर्ड क्या हो सकते हैं, हम लोग मतलब इसका कंक्लूजन क्या लिख सकते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पर आपको इंश्योर करना पड़ेगा कि आप लोग काम को प्रोवाइड करवाओ, एक अच्छा काम आप लोग वर्कर्स को दे पाओ, ये आपको इंश्योर करना पड़ेगा। सभी वर्कर्स को काम मिले, जब वो डिमांड कर रहे हैं, जब आपने उन्होंने स्कीम के लिए अप्लाई किया तो उनको काम मिलना चाहिए। उसके बाद आपको इस स्कीम को और ज़्यादा अच्छा करना पड़ेगा। अच्छा कैसे कर सकते हो आप, जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स है उनको कोऑर्डिनेशन कर सकते हो, यहाँ पर जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं उन सबको साथ में लेकर आ सकते हो। एक कोऑर्डिनेशन करने के बाद आप इस स्कीम को अच्छे से चला सकते हो। उसके बाद जो जेंडर एक गैप देखने को मिला है, जैसे मैंने आपको बताया वेमेन और मैन को लेकर कितना बड़ा गैप हो जाता है, उस गैप को सबसे पहले आप एड्रेस कर पाओगे, एक तरीके से उस गैप को आपको सही करना पड़ेगा, तो इसका भी एक बहुत बड़ा फायदा हम लोग को देखने को मिलने वाला है।
आई होप आपको क्लियर हो चुका है। तो एमजी नरेगा स्कीम के अंदर मैंने आपको क्या बताया कि सारी चीज़ें बता दी हैं, स्कीम क्या है, इश्यूज़ क्या है, ठीक है, इसका कंक्लूजन क्या हो सकता है। आर्टिकल में बताया गया कि अभी हाल ही में एमजी नरेगा स्कीम के पास पैसा खत्म हो गया था, पैसा कम पड़ गया था, ठीक है। अब यहाँ पर बोला गया कि जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो राज्य सरकार है, उन्होंने आर्टिफिशियली डिमांड बढ़ा दी है और उसकी वजह से पैसा ख़त्म हो गया है। लेकिन अब आप देख पाओगे जब पैसा ख़त्म हो गया तो कोई बात नहीं, सरकार इसका भुगतान कर रही है। सरकार यहाँ पर कह रही है कि हम लोगों ने एडिशनल फंड अनाउंस कर दिया, पचास हज़ार करोड़ रुपए और यहाँ पर अनाउंस करवा दिया गया है, ताकि यहाँ पर क्या होगा, ये स्कीम चलती रहे, लोगों को सपोर्ट मिलता रहे, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। उसके बाद एक छोटा सा इमेज और है जिसको मैं और शेयर करना चाहूँगा और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो इमेज, ठीक है। ये वाला इमेज आप देख पाओगे, यहाँ पर आप देख पाओगे जो ये मैप है हमने कल भी डिस्कस किया था। ये इंडिया का मैप में आपको जो रेड वाले एरियाज़ देखने को मिल रहे हैं, ये सारे एरियाज़ वो हैं जिन्होंने 90 से 100 परसेंट तक अपना जो पैसा था वो यूज़ कर लिया है, ठीक है। जो स्टेट गवर्नमेंट के पास पैसा आता है इस स्कीम के अंडर में, तो यहाँ पर क्या है, इन्होंने इतना पैसा इस्तेमाल कर लिया है। उसके बाद जो ब्लैक वाले एरियाज़ हैं, इन्होंने 100 परसेंट से ज़्यादा पैसा इस्तेमाल कर लिया है इस स्कीम का। और यहाँ पर आप कह सकते हो ये स्कीम घाटे में जा रही थी, नेगेटिव अमाउंट यहाँ पर निकल कर आ रहा था। तो अब इन सब चीज़ों को सही किया गया है, जो सरकार है उसने एडिशनल अमाउंट यहाँ पर अनाउंस कर दिया है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, क्या इश्यूज़ है, सब कुछ आपको क्लियर हो जाने चाहिए। उसके बाद अब इसी प्रकार से एक दूसरा आर्टिकल है, पहले हम इसको डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पेगासस स्पाईवेयर के बारे में तो आपको मालूम ही है, लेकिन यहाँ पर ये आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अब यहाँ पे बात की गई है getting nutrition back on the school high table. देखो कोविड नाइन्टीन के केसेस अभी कम हो रहे हैं। कोविड नाइन्टीन के केसेस कम होने का देखो लाइन टू लाइन मैं यहाँ पर कवर कर रहा हूँ, तो आप लोग एक बार नज़र मार सकते हो, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन केसेस यहाँ पर रिड्यूस हो रहे हैं, उसको कम होने के बाद जो लगातार बहुत सारा एस्टेब्लिशमेंट हुआ है, जो स्कूल्स वगैरह हैं वो वापस से ओपन हो रहे हैं, आपको मालूम होगा। लेकिन यहाँ पर जो स्कूल्स ओपन हो रहे हैं, अभी फेस्टिव सीजन भी आ रहा है, इन सब चीज़ों के अंदर आपको वैक्सीनेशन ड्राइव का ध्यान रखना होगा। वैक्सीनेशन भी देखो अभी आप वैक्सीनेशन भी सही से प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे हैं बच्चों को, तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी वैक्सीनेशन से अच्छा है कि आप लोग बच्चों के न्यूट्रिशन के ऊपर फोकस रख पाओ। बच्चों को अच्छा खाना मिलेगा तो उनकी इम्यूनिटी ऑलरेडी यहाँ पर जो है ऑटोमेटिकली डेवलप हो पाएगी और जो नए नए चैलेंजेस है वो उससे लड़ पाएंगे, ये यहाँ पर बताया गया। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो कोविड नाइन्टीन पैंडमिक है, ये हम लोगों ने देखा इससे पहले भी यहाँ पर इंडिया न्यूट्रिशनल चैलेंज को फेस कर रहा था और आज के टाइम पर भी न्यूट्रिशनल चैलेंज को फेस कर रहे हैं, ठीक है। अगर हमने सही से स्टेप नहीं उठाया तो आने वाले टाइम पर भी फेस करेंगे। मतलब बच्चों को एक अच्छा सा न्यूट्रिशियस भरपूर पोषण भरपूर खाना नहीं मिलता है। तो यहाँ पर ज़रूरत यह है कि जो बच्चों का न्यूट्रिशन है उसको पूरा किया जा सके, उसको सबसे ऊपर रखा जा सके, ये यहाँ पर फोकस रखा गया है, ठीक है। कोरोना वायरस जो ये पैंडेमिक है, इन्होंने हमें अच्छे से सिखा दिया है कि आज के टाइम पर न्यूट्रिशन का क्या रिक्वायरमेंट है, एक हेल्दी बॉडी का, एक हेल्दी बॉडी का और हेल्दी माइंड का क्या रिक्वायरमेंट होता है किसी भी व्यक्ति के अंदर, ठीक है। उसके बाद इंडिया के पास आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा बर्डन चल रहा है। आप देख पाओगे इंडिया मल्टीपल बर्डन जो प्रॉब्लम्स है उसको फेस कर रहा है, जैसे कि अंडर न्यूट्रिशन का हो गया, मतलब लोगों के अंदर बहुत सारे अंडर न्यूट्रिशन के केसेस देखने को मिलता है, लोगों को एक पोषण भरपूर खाना नहीं मिलता है।
ओवरवेट का सिनेरियो देखने को मिलता है, बहुत सारे लोगों का वेट जो है वजन काफ़ी बढ़ जाता है। जो लोग हैं उनके अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी है। For example iron, zinc, calcium और भी बहुत सारे विटामिन्स होते हैं, उन सब की कमी इनके बॉडीज़ के अंदर देखने को मिलेगी, जिससे कि बॉडी की ओवरऑल ग्रोथ नहीं हो पाती है। तो इस प्रकार के जो बर्डन है आज के टाइम पर इंडिया इससे फेस कर रहा है, काफ़ी बुरी तरह से गुजर रहा है। हम लोग सबसे बड़ी दिक्कत हमारे कंट्री में यही है, हंगर। हंगर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। और आपको मालूम होगा इसको लेकर एक वर्ल्ड हंगर जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स है वो भी रिपोर्ट आई थी। अच्छा, यहाँ पर 2021 के अंदर ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की क्या रैंक है, नीचे कमेंट सेक्शन में इसके बारे में भी ज़रूर बताना। उसके बाद यहाँ पे क्या बोला गया कि आपको एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना है बच्चों के लिए, बच्चों के लिए या फिर एडोलेसेंट्स हैं उनके लिए। एडोलेसेंट्स मतलब 10 से 19 साल के जो बच्चे हैं उनके लिए, क्योंकि यहाँ पर इनकी ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती है। जब अब छोटा सा बच्चा है उसकी ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती रहती है, साल ब साल उसका काफ़ी वजन बढ़ता है, काफ़ी डेवलपमेंट होता है। तो आप बच्चों के ऊपर फोकस रखना पड़ेगा, बच्चों को एक अच्छा खाना आप लोग प्रोवाइड करवा सकते हो। अगर हम बात करें लगभग दो से दस साल की, दो सा, दो से दस साल तक के बच्चे की, तो यहाँ पर लगातार उसका जो हाइट है वो लगातार ग्रो होती है, उसका वेट जो है वो लगातार डेढ़ से तीन किलो तक हर साल ग्रो होता रहता है। तो यहाँ पर मेन फोकस क्या रखना है उनकी ग्रोथ के ऊपर। जब उनको एक अच्छा खाना, एक अच्छा सा न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा तो ऑब्वियसली वो ग्रोथ भी नहीं हो पाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या बोला गया, और भी जो आगे के उम्र के बच्चे हैं 10 से 12 साल के या फिर और आगे के, ठीक है, गर्ल्स हो गई या बॉयज़ हो गए, इनके अंदर भी यहाँ पर काफ़ी हद तक डेवलपमेंट होता है इस एज में। तो यहाँ पर एक जो न्यूट्रिशन है, एक अच्छा खाना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। एक न्यूट्रिशन जो है वो काफ़ी ज़रूरी होता है और उसको इंक्रीज़ करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो गर्ल्स हो चाहे वो बॉयज़ हो, दोनों के अंदर। क्योंकि माल न्यूट्रिशन अपने आप में एक बहुत बड़ी दिक्कत है, मतलब कि कुपोषण, मतलब क्या है, बच्चों को एक अच्छा खाना नहीं मिलता ना, तो उसकी वजह से माल न्यूट्रिशन वाली सिचुएशन निकल कर आ जाती है। तो यहाँ पर इसके ऊपर आपको फोकस रखना पड़ेगा। साथ ही साथ बोला कि यहाँ पर क्या है कि देखो न्यूट्रिशन का एक फ़ायदा क्या है, बच्चों का डेवलपमेंट हो रहा है, बच्चों का डेवलपमेंट हो रहा है, विकास हो रहा है, माइंड स्ट्रेंथ हो रहा है, बॉडी स्ट्रेंथन हो रही है। उसके साथ साथ यहाँ पर एक चीज़ और भी है, वो यह है कि बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप हो रही है। इम्यूनिटी डेवलप होगी तो वो आने वाले टाइम पर भी फ्यूचर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स, बहुत सारी डिजीजेज से आराम से लड़ पाएगा, क्योंकि किसी भी व्यक्ति की अगर इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो ऑब्वियसली यहाँ पर वो फाइट कर पाता है किसी भी डिजीज़ से, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ के ऊपर फोकस रखा जा रहा है। उसके बाद कोविड नाइन्टीन के बारे में वापस से चर्चा की गई है। कोविड नाइन्टीन ने यहाँ पर बताया कि देखो किसी की जो इम्यूनिटी स्ट्रांग है वो आराम से कोविड को झेल सकता है, उसको टैकल कर सकता है, लेकिन इम्यूनिटी ख़राब है तो फिर यहाँ पर वो टैकल नहीं कर पाएगा। और इम्यूनिटी कैसे आएगी, एक अच्छा खाना लेकर, एक अच्छी सी डाइट लेकर, जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, सब कुछ यहाँ पर बॉडी के अंदर जाएंगे, डेली बेसिस पर नीड्स पूरी होंगी, तब हमारा इम्यूनिटी प्लस जो बॉडी सिस्टम है वो और ज़्यादा हेल्दी हो पाएगा। क्वेश्चन ये है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन से होता है। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट को रखा जाता है, ठीक है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर जो मल्टी विटामिन्स होते हैं, छोटे छोटे मल्टी विटामिन्स, मल्टी विटामिन्स के अंदर जिंक, कैल्शियम, ये सारी चीज़ें आ गई, तो ये सब डेली बेसिस पर मिलना चाहिए, ठीक है। ये यहाँ पर फोकस रखा जाए।
अब आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर देखो आज के टाइम पर बच्चे क्या हैं, बहुत ज़्यादा हाई शुगरी फूड्स, चीनी वाला खाना या फिर जो है बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स ले लेते हैं, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट भी डेफिनेटली यहाँ पर शुगर की फॉर्म में है। तो यहाँ पर क्या है कि ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, कहीं ना कहीं डेवलपमेंट के ऊपर काफ़ी कमज़ोर पना डाल देती हैं। तो यहाँ पर इसके ऊपर फोकस रखना है, ठीक है। हम लोग को एक अच्छा सा न्यूट्रिशन की तरफ बढ़ना है, वापस से न्यूट्रिशन के बारे में चर्चा हुई है। तो ज़रूरत क्या है हम लोग को एक बैलेंस्ड डाइट की, ठीक है। एक डाइट की ज़रूरत है, एक अच्छा सा डाइट होना चाहिए जिसमें सब कुछ हमारे micro nutrients plus macro nutrients अच्छे से पूरे हो रहे हों, हमारे एसेंशियल्स एंजाइम्स आ रहे हों, ठीक है। और क्या है मैं आपको बताता हूँ क्या क्या होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आगे आगे यहाँ पर जो है लिखा गया है इस एडिटोरियल के अंदर कि आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हो, जो हंगर है, हंगर को कॉम्बैट करने के लिए आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे फूड सोर्सेज ऐड करने होंगे, जैसे कि यहाँ पर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर लगभग फ्रूट्स हो गए, जो फल हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, ग्रीन्स हो गए, ठीक है, हरी भरी सब्जियां हो गई, नट्स हो गए, ठीक है, नट्स के बाद लेग्यूम्स हो गए, होल ग्रेन हो गए, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं हमारे डेवलपमेंट के ऊपर, हमारे डाइट के ऊपर, ठीक है। हमारे इम्यून फंक्शन को और ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, और उसके बाद आप कह सकते हो कि इम्यून फंक्शन के साथ साथ ओवरऑल बॉडी काफ़ी अच्छी कर सकते हैं। तो एसेंशियल सर्विंग क्या है कि हमारे एक फ्रेश फ्रूट मिले, वेजिटेबल्स मिले, ठीक है, हर दिन हम लोग को 300 ग्राम से 500 ग्राम पर डे यहाँ पर मिलता रहे तो वो रिकमेंडेड है। और ये वेट, ये डिपेंड करेगा बॉडी वेट के ऊपर और एक तरीके से एज के ऊपर ये डिपेंड करता है। उसके बाद डाइट के अंदर एक कर्ड होना चाहिए, मतलब दही होनी चाहिए, नट्स होने चाहिए, जो जिसके अंदर कहीं ना कहीं प्रोबायोटिक बैक्टीरिया होता है और ये भी हमारे बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, ये यहाँ पर मैंशन किया गया। उसके बाद यहाँ पर जो कुक्ड मील हो, पोल्ट्री हो, सी फिश हो, यानी कुछ मीट वगैरह भी हो, इससे और ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा क्योंकि इसके अंदर प्रोटीन की जो मात्रा होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप ये चीज़ें कंज्यूम नहीं कर सकते हो तो 300 ml से लेकर 400 जो ml मिल्क ले सकते हो। मिल्क के अंदर भी अच्छे मात्रा में जो प्रोटीन है उसकी क्वांटिटी पाई जाती है, लेकिन मेक श्योर करना है वो फैट मिल्क ना हो, फैटी मिल्क ना हो। उसके बाद कर्ड हो गया, ये सारी चीज़ें आपको गुड क्वालिटी ऑफ प्रोटीन वगैरह प्रोवाइड करवा सकती हैं। कर्ड से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देखो देख पाओगे हम लोग फैट को इग्नोर करते हैं, नहीं, फैट गुड फैट्स भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। गुड फैट्स यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। आलमंड्स के अंदर गुड फैट्स होते हैं, पीनट बटर के अंदर गुड फैट होता है, तो गुड फैट भी डेली बेसिस पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो 25 टू 50 ग्राम्स ऑफ यहाँ पर हम लोग को ज़रूरत होती है, एक एडोलेसेंट को ज़रूरत होती है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके साथ साथ एक फिजिकल एक्सरसाइज, ऐसा नहीं है कि खा ही रहे हैं, फिजिकल एक्टिविटी हो, बॉडी वेट को कंट्रोल करना है, पहली बात मेंटेन करना है एक आइडियल बॉडी वेट को। उसके बाद यहाँ पर एक फिजिकल एक्टिविटी होनी चाहिए, अच्छा खासा वाटर इंटेक होना चाहिए, अच्छी खासी स्लीप होनी चाहिए, एडिक्वेट नींद होनी चाहिए, लो स्क्रीन टाइम होना चाहिए। ऐसा नहीं है फ़ोन में लगे पड़े हैं, नींद यहाँ पर ख़राब है, रातों में फ़ोन में लगे पड़े हैं, तो इसकी वजह से यहाँ पर और ज़्यादा हेल्थ अफेक्ट हो सकती है। तो ये कहीं ना कहीं चीज़ें अच्छा सा रोल प्ले करती हैं। लेकिन अब हम इन सब चीज़ों को टैकल करने के लिए सरकार क्या कर रही है, सरकार के पास एक स्कीम है, वो स्कीम का नाम है प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना, ठीक है। एक ये मिड डे मील प्रोग्राम है, आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर क्या है, ये जो प्रोग्राम है ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की हेल्प करेगा, स्टूडेंट्स के साथ साथ चाहे वो प्री प्राइमरी लेवल के हों, बाल वाटिका हो के हों, ठीक है, इन सब की काफ़ी हद तक मदद करता है ये एक तरीके से जो मैंने अभी आपका स्कीम का नाम बताया, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना, ठीक है। यहाँ पर क्या है, इसके साथ साथ हम लोग मिड डे मील्स प्रोग्राम वगैरह भी आप लोगों को पता है चला ही रहे हैं। पीएम पोषण जो ये स्कीम है इसका मेन मकसद यही है कि हम लोग लगभग जो एक तरीके से बच्चे हैं उनको 450 किलो कैलोरीज की एनर्जी दे सकें, जिसमें 12 ग्राम प्रोटीन हो, ठीक है। और यहाँ पर जो उससे बड़े वाले बच्चे हैं, मैंने छोटे बच्चों की बात करी है, उसका जो बड़े बच्चे हैं उनके ऊपर फोकस रखा जाएगा, उनको 20 ग्राम तक प्रोटीन मिल पाए। तो ये चीज़ें काफ़ी तक मैटर करती हैं और इसको लेकर हमारी स्कीम आज के टाइम पर काम कर रही है और हम लोगों को फोकस थोड़ा सा और ज़्यादा करना पड़ेगा, न्यूट्रिशन के ऊपर और ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, जो कि और अच्छा रोल प्ले कर सकता है। और ये हमारे फ्यूचर जनरेशन है, तो आने वाले टाइम पर यही बच्चे आपको अलग से कॉन्ट्रीब्यूट करके देने वाले हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन हो या कोविड नाइन्टीन ना हो, लेकिन गुड इम्यूनिटी, एक अच्छी इम्यूनिटी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और उसके लिए आपके पास एक न्यूट्रिशन होना ज़रूरी है, ये यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यह है कि हम अपने बच्चों के लिए एक, एक अच्छा सा नॉरिश्ड खाना, एक न्यूट्रिशन भरपूर खाना रखें और बच्चा का जो नर्चरिंग है वो अच्छे से हो पाए। आगे बढ़ते हैं जी नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। उसके बाद बात की गई है, अभी आपको मालूम होगा सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया है किस चीज़ को लेकर, पेगासस स्पाईवेयर को लेकर, ठीक, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बोला गया कि एक तरीके से जो पेगासस स्पाईवेयर है इसका इस्तेमाल हो रहा है, जासूसी की जा रही है लोगों की, सरकार जासूसी कर रही है, ऐसे यहाँ पर कहना था, बहुत सारे पिटीशन डाले गए थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक पैनल बना लिया है, एक कमेटी बना ली है जो कि यहाँ पर इस पूरे के पूरे स्पाईवेयर को देखने वाली है। पहले मैं आपको जो ये आर्टिकल में यहाँ से लेकर यहाँ तक सारी चीज़ें मैंशनड है इसको मैं नोट्स के फॉर्म में डिस्कस करूँगा, फिर उसके बाद यहाँ पर टू द पॉइंट बात करूँगा कि ऑथर ने एक्जैक्टली क्या बोला है, ठीक है। एक सेकेंड यार, यहाँ पर ये है नोट्स, ठीक है। अब यहाँ पे बात करना है पेगासस स्पाईवेयर के बारे में। आर्टिकल जीएस पेपर टू के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। हमारे सिलेबस में cyber security, judgement and cases करके कुछ आर्टिकल्स है जहाँ से आप लोग इसको रिलेट कर सकते हो। तो न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट कर लिया है एक एक्सपर्ट कमेटी को, ठीक है। अब यहाँ पर जो कमेटी है उसका नाम है जस्टिस रविंद्रन कमेटी, क्योंकि यहाँ पर ये जो जस्टिस रविंद्रन है ये एक रिटायर्ड एपेक्स कोर्ट जज रह चुके हैं। और आप कह सकते हो जितने भी लोग हैं ना इस कमेटी के अंदर सब एक से बढ़कर एक धाकड़ लोग रखे गए हैं, चाहे वो टेक्नीशियन हो चाहे वो हर कोई लोग हो, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कौन कौन है। तो ये सब क्या करेंगे, पेगासस केस को देखने वाले हैं। सरकार के ऊपर एलिगेशंस लगे हैं कि सरकार ने पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है। पेगासस स्पाईवेयर क्या होता है काफ़ी बार बता चुका हूँ, इसराइल के बनाए थ्रू बनाया हुआ एक यहाँ पर ये सॉफ्टवेयर है। एक तरीके से इस स्पाईवेयर के थ्रू जासूसी की जा सकती है किसी भी के फ़ोन की, किसी के फ़ोन की भी आपको मालूम होगा। तो यहाँ पर अपने आप में एक खतरनाक स्पाईवेयर मतलब जासूसी करने के लिए सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जा सकता है। अब उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या है, देखो सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से ना सरकार क्या कह रही थी, सरकार कह रही थी ये जो पेगासस स्पाईवेयर है इसको लेकर हम खुद इन्वेस्टिगेशन कर लेंगे। तो इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट ने मना किया। सुप्रीम कोर्ट ने बोला बिल्कुल नहीं, यहाँ पर आप कह सकते हो कि अपना मतलब, मतलब ऐसे पिटीशन डाले गए हैं कि सरकार ने खुद इस्तेमाल किया है और यहाँ पर खुद ही यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता, सरकार इन्वेस्टिगेशन नहीं करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इस चीज़ को रिजेक्ट करते हुए एक बना दी है एक्सपर्ट कमेटी, और उस कमेटी के अंदर सुप्रीम कोर्ट के जज हैं हमारे आर वी रविंद्रन जी, एक तरीके से एक्सपर्ट हैं, और भी बहुत सारे लोग एक्सपर्ट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे।
अब कौन कौन है इस कमेटी के अंदर, मैंने आप लोगों को एक पिक्चर और दिखा देता हूं जो कि और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको पिक्चर दिख रहा होगा, ये सारे लोग हैं। यहाँ पर जस्टिस आर वी रविंद्रन यहाँ पर हेड करेंगे, ये एक्स जज रह चुके हैं। उसके बाद अगर हम बात करें टेक्निकल टीम के जो टेक्नीशियन है उसके अंदर तीन चार नाम और हैं। एक है नवीन कुमार चौधरी, उसके बाद प्रभरन पी और उसके बाद अश्विन अनिल गुमास्ते। यहाँ पर अलग अलग लोग हैं, सब अपनी अपनी फील्ड में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक तरीके से महारत हासिल है, खासकर टेक्नोलॉजी के मामले में। उसके बाद नीचे भी बहुत सारे और भी लोग देखने को मिलेंगे। आलोक जोशी जो कि फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर हैं, संदीप संदीप ओबरॉय यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, चेयरमैन है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन स्टैंडर्डाइजेशन के। तो ये आप लोग को ध्यान रखना है। ये सब अपने आप में इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, सब अपने आप में बहुत ज़्यादा मतलब एक्सपर्ट्स हैं। तो इनको यहाँ पर लेकर एक कमेटी बनाई गई है और ये जो कमेटी है ये पूरा का पूरा इस पूरे प्रोसेस को देखेगी कि वाकई में सरकार ने इस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है या नहीं। अब बात करते हैं रिकमेंडेशन की। तो ये जो कोर्ट है, कोर्ट ने यहाँ पर रविंद्रन कमेटी से बोला है कि आप लोग रिकमेंडेशन के साथ साथ क्या करोगे, कुछ पॉलिसीज़, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस भी बनाओगे। देखो रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। मतलब क्या है कि फ्यूचर में ऐसी कुछ चीज़ें ना देखने को मिले, फ्यूचर में कुछ इस प्रकार के अटैक ना हो, तो यहाँ पर उस चीज़ को देखते हुए क्या करना पड़ेगा, कुछ और रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाकर चलने पड़ेंगे ताकि पेगासस स्पाइवेयर को टैकल किया जा सके। तो ये यहाँ पर रिकमेंडेशन रखी गई है सुप्रीम कोर्ट के थ्रू। प्लस यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज़ और बोली है राइट टू प्राइवेसी को लेकर। देखो हो क्या रहा है, अगर सरकार ने पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया है तो मतलब कहीं ना कहीं जो लोगों के पास एक फंडामेंटल राइट है राइट टू प्राइवेसी का, उसका वॉयलेशन हुआ है, ठीक है। ये यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टली बोला है क्योंकि यहाँ पर हम लोगों के पास राइट टू प्राइवेसी है। राइट टू प्राइवेसी को लेकर आपको मालूम होगा एक इंपॉर्टेंट जजमेंट था सुप्रीम कोर्ट का, के एस पुत्तास्वामी केस वाला, ठीक है। तो उस केस के अंदर दो, दो हज़ार सत्रह का ये केस है और उसी केस में यहाँ पर राइट टू प्राइवेसी को एक फंडामेंटल राइट बनाया गया था। तो अभी यहाँ पर क्या है, अगर यहाँ पर ऐसा किया गया है, क्योंकि बोला यह जाता है कि बहुत सारे जो जर्नलिस्ट हैं, बहुत सारे एक्टिविस्ट हैं, बहुत सारे ऑफिशियल मिनिस्टर्स हैं जिनके ऊपर ये पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है, तो अगर ऐसा हुआ है तो कहीं ना कहीं राइट टू प्राइवेसी का हनन है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला। उसके बाद फ्री स्पीच को भी यहाँ पर बोला गया है। देखो मतलब क्या है, आज के टाइम पर लोगों के पास बोलने का हक है, फ्रीडम टू एक्सप्रेस है, फ्रीडम टू एक्सप्रेशन आपको देखने को मिलेगा, हम लोग खुलकर बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर खुलकर बोलने की बात अलग है, बात ये की गई है हमारे मीडिया हाउस की, ठीक है, जो भी हमारे एक तरीके से जर्नलिस्ट वगैरह हैं, ठीक है, जर्नलिस्ट वगैरह क्या कर रहे हैं, हमारे पास न्यूज़ ला के रखते हैं, तो उनके ऊपर यहाँ पर ये पेगासस स्पाईवेयर का इस्तेमाल किया गया है, तो कहीं ना कहीं इनको उनको चुप कराने की बात की गई है, तो यहाँ पर ये कहीं ना कहीं गलत है, ऐसा बताया गया है। एक एजॉल्ट किया जा रहा है पब्लिक वॉच डॉग के ऊपर, तो जो प्रेस वाला रोल है हमारा, प्रेस के ऊपर यहाँ पर ये इस तरीके से अगर स्पाईवेयर का अटैक किया जाएगा तो फिर ये काफ़ी बुरा रहने वाला है, ऐसा बताया गया कि कहीं ना कहीं जो फ्री स्पीच है उसको भी हर्ट किया गया है। तो इस बेसिस पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला है एक कमेटी बनेगी, कमेटी कौन सी बनेगी आप लोग को मालूम है, यही सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई हैं। लेकिन अब आप देख पाओगे यहाँ पर 27 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई है, वो सब मैंने आप लोगों को बता दिया है। लेकिन ऑथर का कहना यह है कमेटी की भाई ज़रूरत ही नहीं थी, कमेटी की ज़रूरत नहीं थी, क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास अपने खुद के पास यहाँ पर ये सारी पावर्स हैं। सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्टली सरकार से पूछना चाहिए था कि सरकार ने क्या वाकई में पेगासस को परचेज़ किया है, क्या इस सॉफ्टवेयर को फ़ोन्स में यूज़ किया है इंडियन सिटीजन्स के, या फिर यहाँ पर इसको एक तरीके से आ, मतलब परचेज़ किया गया था, या फिर यहाँ पर किस तरीके से इसको यूज़ किया है, क्या कारण है इसको यूज़ करने के, सरकार से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते। अगर यहाँ पर गवर्नमेंट ना ही जवाब देती तो यहाँ पर आप कह सकते हो आगे आप कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर चल सकते थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अभी क्या हुआ है कि अगर ऐसा हुआ है तो कहीं ना कहीं फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेशन हुआ है, यहाँ पर आप लोग ये चीज़ें भी देख पाओगे। तो यहाँ पर मतलब अनक्लियर है। ऑथर का कहना यह है कि कमेटी की ज़रूरत नहीं थी, सुप्रीम कोर्ट अपनी ही पावर्स का इस्तेमाल करके यहाँ पर ये काम कर सकता था। तो इनका कहना यह है, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है, ठीक है। सिंपल शब्दों में हमने ये पूरा एडिटोरियल अच्छे से क्लियर किया है इनके व्यूज़ को। आगे बढ़ते हैं आज के लास्ट एडिटोरियल की तरफ। यहाँ पे बात की गई है living on death row with illness, मतलब क्या है, देखो एक रिपोर्ट आई है लास्ट मंथ, यहाँ पर रिपोर्ट है डेथ वर्दी करके, एक mental health perspective of the death penalty करके एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, और इसको एक तरीके से ये रिपोर्ट लाई गई है प्रोजेक्ट थर्टी नाइन ए के थ्रू। ये क्या है, एक नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी एक तरीके से आपको देखने को मिलेगा दिल्ली के अंदर, उन्होंने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है। इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि जो मेंटल हेल्थ कंसर्न है वो बहुत बड़े हैं, मतलब कि मान लो यहाँ पर किसी व्यक्ति को मौत की सज़ा सुना दी गई है, वो पहले से यहाँ पर मेंटल हेल्थ से जूझ रहा है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है, ठीक है, तो इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है लोगों के डेथ रो के ऊपर, ये यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आ रहा है। आगे मैं आपको बताता हूँ क्या है। देखो यहाँ पर बोला गया, यहाँ पर क्या है, बहुत सारे जो प्रिजनर्स होते हैं, कैदी, वहाँ पर वो जो मृत्यु कक्षों की कतार पर रह रहे हैं, ठीक है। अब क्या है कि उसी वजह से यहाँ पर क्या बोला जाता है, कभी-कभी मेंटल हेल्थ से वो लोग सफ़र करते हैं बहुत ज़्यादा, उनको एक तरीके से मेंटल इलनेस क्रिएट हो जाता है, तो उससे और ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। इंडिया के अंदर लगभग 55 रिटेंशनिस्ट आपको देखने को मिलेंगी, कुछ ऐसी कंट्रीज़ यहाँ पर मतलब कि कुछ बहुत सारी कंट्रीज़ भी आपको देखने को मिलेंगी इंडिया के साथ साथ, ठीक है। यहाँ पर इंडिया के साथ साथ कुछ ऐसी और कंट्रीज़ हैं जो कि यहाँ पर डेथ पेनल्टी देती हैं। आप कह सकते हो डेथ पेनल्टी यहाँ पर दी जा रही है, और डेटा यहाँ पर है कि मतलब कितने लोगों को डेथ दिया गया, डेथ पेनल्टी दी गई है, कितने लोगों को यहाँ पर बहुत सारे लोगों को यहाँ पर डेथ पेनल्टी दी गई, मौत की सज़ा सुनाई गई, और उनको यहाँ पर मेंटल हेल्थ कंडीशंस थी, उनकी जो मेंटल हेल्थ है वो काफ़ी बुरी है, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो यहाँ पर मेंटल हेल्थ बुरी है तो उस चीज़ के ऊपर फोकस रखते हुए यहाँ पर एग्जैक्टली आपको चीज़ों को और दूसरी तरीके से लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर यह बताया गया है। तो ये जो रिपोर्ट है ये मदद करेगी कि हम लोग अपने अंडरस्टैंडिंग को इम्प्रूव करें, क्योंकि यहाँ पर ये जो ऐसा टॉपिक है जिसके ऊपर चर्चा नहीं हो रही है। ये जो रिपोर्ट है इसने यहाँ पर डिटेल हिस्ट्री बताई है, लगभग 88 डेथ हुई है पहले, और वो भी यहाँ पर जो डेथ एक तरीके से 88 डेथ रो प्रिजनर्स की, मतलब कि एक ऐसे जो मतलब मृत्यु के लिए यहाँ पर कतार लगी हुई है, 88 जो है कैदी आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से मतलब जिनको डेथ मिलने वाली थी लगभग इसमें से आप देख पाओगे जो 30 हैं वो एक तरीके से डिप्रेसिव इलनेस के अंदर देखने को मिले, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर पता पता लगाया गया कि ये लोग काफ़ी हद तक इलनेस से सफ़र कर रहे थे। 19 लोगों को एंजाइटी डिसऑर्डर हुआ, और उसके बाद तीन लोगों को यहाँ पर प्रिजनर्स एक तरीके से जो मतलब साइकोटिक एपिसोड्स देखने को मिले। मतलब कि आप कह सकते हो कि इनको भी बहुत ज़्यादा जो इनके मानसिक एरिया है उसको भी उसको काफ़ी हद तक अफेक्ट हुआ है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। उसका पर्टिकुलर कंसर्न यह है कि आज के टाइम पर बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर सुसाइड को भी अटेम्प्ट करने की कोशिश की थी, ठीक है, सुसाइड को अटेम्प्ट करने की कोशिश की थी ऐसा यहाँ पर बताया गया है, क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हो चुके थे, बहुत सारे लोगों को डायग्नोस किया गया कि इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी देखने को मिली है, ऐसा भी बताया गया। United Nation Commission on Human Right ने यहाँ पर सारी कंट्रीज से बोला कि यहाँ पर आपको डेथ पेनल्टी इंपोज नहीं करनी है जब कोई पर्सन यहाँ पर कोई मेंटल डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा हो तो। अगर कोई मेंटल डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा है, आप उसको यहाँ पर डेथ पेनल्टी देते हो तो उससे यहाँ पर और ज़्यादा उसको सफरेज जो है वो बढ़ सकता है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। हालांकि यहाँ पर जो कंट्रीज़ है वो इन चीज़ों को फॉलो नहीं कर रही हैं, जो भी यहाँ पे बोला गया है कंट्रीज़ के अंदर डेथ पेनल्टी दी जा रही है। जो पर्सन है वो मेंटल इलनेस यहाँ पे उनके अंदर देखने को मिलेगी, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है। अब यहाँ पर कोई पर्सन जिसकी मेंटल एबिलिटी अच्छी है नहीं तो अपने लॉयर से अच्छे से बातचीत नहीं कर पाएगा, ठीक है, अपने आप को डिफेंस नहीं कर पाएगा, अपने आप को बचा नहीं पाएगा। तो यहाँ पर ये बोला है कि उसको डेथ पेनल्टी देना सही नहीं है, एकदम से ये आपको ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। कोई किसी का यहाँ पर खुद का एक तरीके से मेंटल इलनेस है तो यहाँ पर वो अपने आप को नहीं बचा पाएगा, ये आपको फोकस रखना है, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ कुछ पहले इतिहास के कुछ केसेस हैं, जैसे कि महाराष्ट्र वर्सेस संतोष संतोष मारुति मेन वाला केस देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी डेथ पेनल्टी दी गई, ठीक है। उसके बाद और भी कुछ केसेस हुए थे, वहाँ पर भी डेथ पेनल्टी दी गई है। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पर डेथ सेंटेंस दिया है और आप कह सकते हो ये कहीं ना कहीं आ, मतलब कि ऑथर इसको गलत बता रहे हैं, ये आप देख पाओगे। जो रिपोर्ट है ये हाईलाइट करती है कि और भी बहुत सारे जो है इंपॉर्टेंट और नेग्लेक्ट एस्पेक्ट देखने को मिलता है मेंटल इलनेस के। बहुत सारे लोगों को यहाँ पर दिमागी इलनेस काफ़ी बीमारियाँ देखने को मिलती हैं, तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन रहती हैं यहाँ पर, पुअर लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा कॉमन रहती हैं, ठीक है। अब क्या है कि ये लोग अपनी जो मेंटल इलनेस है उससे ही लड़ रहे होते हैं। अब यहाँ पर जब उनको डेथ पेनल्टी मिलती है तो और ज़्यादा सफरेज इनका बढ़ जाता है। प्लस यहाँ पे बोला गया लोग अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, अपने आप को डिफेंस नहीं कर पाएंगे, सबसे बड़ी बात अपने लॉयर से बातचीत नहीं कर पाएंगे, ठीक है, चीज़ों को यहाँ पर सही से देख नहीं पाएंगे जिसको भी मेंटल इलनेस होगा। तो इस चीज़ के अंदर एक बदलाव की ज़रूरत है, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको ज़रूरत है एक साइको सोशल अप्रोच रखने की, ठीक है। यहाँ पर क्या है, आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हो, एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस हुआ था Bachan Singh versus state of Punjab. यहाँ पर जो कोर्ट है उसने काफ़ी सारी गाइडलाइंस दे दी थी। यहाँ पर बोला गया कि यहाँ पर किसी को भी डेथ पेनल्टी देने से पहले हम लोग को यहाँ पर देखना पड़ेगा उसको कोई मेंटल हेल्थ इशूज़ तो नहीं है, ठीक है। मेंटल हेल्थ इशूज़ अगर होंगे या वो काफ़ी स्ट्रेस में होगा तो इससे यहाँ पर उसकी लाइफ के ऊपर और ज़्यादा इंपैक्ट पड़ सकता है, अपने आप को वो डिफेंड नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर पहले आपको ये चीज़ें भी देखनी पड़ेगी। तो आप एक अप्रोच ये वाला लेकर चल सकते हो कि डेथ पेनल्टी देने से पहले आपको ये फोकस रखना पड़ेगा। तो रिपोर्ट बताती है कि यहाँ पर एक तरीके से जो बहुत सारे लोगों को डेथ पेनल्टी दी जाती है, ठीक है, तो मतलब कि अब क्या होगा कि उनके ऊपर एक अगर ये छोटा सा हम लोग फोकस कर लें तो उनके ऊपर काफ़ी बड़ा बदलाव किया जा सकता है, ठीक है। बहुत सारे लोगों को यहाँ पर बचाया भी जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला है कि रिपोर्ट, ये जो रिपोर्ट है मतलब ऑथर ने बोला कि जो रिपोर्ट है आई होप यहाँ पर आने वाले टाइम पर एक अच्छा सा रोल परफॉर्म करने वाली है। तो हम लोगों को मेंटल इलनेस को सबसे पहली बार डिस्कवर करना पड़ेगा, हम लोगों को मेंटल इलनेस को पता लगाना पड़ेगा। जिसको डेथ पेनल्टी देख रहे दे रहे हो पहले आप लोगों को चेक करना है कि उसको यहाँ पर कोई दिमागी बीमारी तो नहीं है, दिमागी बीमारी है तो आपको चीज़ें अलग तरीके से लेकर चलनी पड़ेंगी। आई होप गाइस आप लोगों को ये भी अच्छे से क्लियर हो चुका है। तो ये कुछ आर्टिकल्स थे, इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स थे, इंपॉर्टेंट डिस्कशन था, सब कुछ क्लियर हो चुका है। एक घंटे से ऊपर का वीडियो हो चुका है, लेकिन कोई बात नहीं, सब कुछ यहाँ पर क्लियर हो गया है। नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।